Hi hello and once again आप सभी का बहुत स्वागत है हमारे पेस के चैप्टर नंबर 10 में, जो कि है Internal Trade। तो मैं दिशा कारिया यहाँ पे आप सभी के सामने ये बेहतरीन चैप्टर लेकर आई हूँ, जिस चैप्टर में यहाँ पे हम मेनली जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स डिस्कस करेंगे। ठीक है, सबसे पहली चीज तो यहाँ पे आपको समझाया जाएगा Internal Trade के बारे में। अब देखिए, Internal Trade, एक्सटर्नल Trade, ये तो आप प्रीवियस चैप्टर्स में ऑलरेडी सीख चुके हो कि Internal Trade मतलब domestic trade, trade within the country. But ऐसे केस में डोमेस्टिक ट्रेड कौन कौन करता है? तो जनरली यहाँ पे अगर हम एक सप्लाई चेन देखें तो जो हमारे मैन्युफैक्चरर्स होते हैं, होलसेलर्स होते हैं, रिटेलर्स होते हैं, ये मेनली वो व्यक्ति होते हैं, ट्रेडर्स इनको कंबाइन कहा जाता है। ये वो व्यक्ति होते हैं जो यहाँ पे Internal Trade करते हैं या तो within the country buying and selling of goods and services करते हैं। तो इस चैप्टर में सबसे पहले इन्हीं के बारे में पढ़ा जाएगा जो आपके होलसेलर्स है। ठीक है, तो होलसेल ट्रेड क्या है, रिटेल ट्रेड क्या है, होलसेलर्स अलग-अलग लोगों को क्या सर्विसेज देता है, वैसे ही यहाँ पे रिटेलर अलग-अलग लोगों को क्या सर्विसेज देता है। ठीक है, उसके बाद वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो यहाँ पे आता है वो है आपके रिटेलर्स के बारे में। तो classification of retailer on different factors तो हम करेंगे, बट यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है that is a different types of retailers. तो एक टाइप ऑफ रिटेलर्स होते हैं जिनकी कोई भी फिक्स जगह नहीं होती, जिनको हम आइटिनरेंट रिटेलर्स कहते हैं। तो different types of itinerant retailers पढ़ेंगे और उसके बाद हम ऐसे रिटेलर्स के बारे में पढ़ेंगे जिनकी यहाँ पे फिक्स स्टोर होती है। ठीक है, मतलब एक फिक्स जगह होती है जहां से आप इनसे चीजें खरीद सकते हो, स्पेशली जो लार्ज स्केल पे काम करते हैं। ठीक है, जैसे डिपार्टमेंटल स्टोर्स है, चेन स्टोर्स है, उसके अलावा यहाँ पे मेल ऑर्डर रिटेलिंग है, ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन्स है, और यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट छोटा सा टॉपिक भी इंक्लूड किया गया है जो कि है यहाँ पे आपके जीएसटी के बारे में, that is goods and service taxes. तो क्या जीएसटी है, क्या उसके फीचर्स है एंड सो ऑन। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे शुरुआत करते हैं इस चैप्टर के साथ। सबसे पहले हम यहाँ पे समझेंगे कि जब हम यहाँ पे Internal Trade की बात करते हैं तो Internal Trade एग्जैक्टली क्या होता है। देखिए बेटा, अब हम यहाँ पे अगर ट्रेड की बात करें, ठीक है, तो ट्रेड मतलब क्या, buying and selling of goods and services, right, जहाँ पे हम गुड्स एंड सर्विसेज को बाय एंड सेल कर रहे हैं। लेकिन ये जो ट्रेड है यहाँ पे दो टाइप्स की होती है, एक को हम कहते हैं Internal Trade और दूसरे को हम यहाँ पे क्या कहते हैं बेटा, एक्सटर्नल Trade कहते हैं। ठीक है, Internal Trade मतलब क्या होता है, तो आप इसको ट्रेड विद इन द कंट्री भी कह सकते हो। ठीक है, जहां पे कंट्री के बाउंड्रीज के अंदर, बिना कंट्री की ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज को क्रॉस किए हुए दोनों buyer and seller same country में यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं, exchange of goods and services कर रहे हैं, तो इसको हम Internal Trade कहते हैं। वहीं अगर हम एक्सटर्नल Trade की बात करें तो एक्सटर्नल Trade क्या होता है, तो इसको हम कहते हैं ट्रेड बिटवीन।
कंट्रीज, ठीक है। यहाँ पे हम कंट्रीज की ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज क्रॉस करते हैं, दूसरे कंट्री के साथ यहाँ पे बाइंग एंड सेलिंग करते हैं, जिसमें इंपोर्ट एक्सपोर्ट एंटरपोर्ट आता है, बट वो आगे के चैप्टर में पढ़ेंगे, इसलिए हमारा मेन फोकस यहाँ पे डोमेस्टिक Trade पे होगा। देखिए Internal Trade को डोमेस्टिक Trade या होम Trade भी कहा जाता है, राइट। तो Internal Trade की जब बात करो तो अगेन मैं रिपीट करती हूँ, Trade का मतलब क्या होता है, तो buying and selling of goods and services. और जब मैं इसको Internal Trade कहती हूँ तो कोई भी ऐसी Trade जो कंट्री के ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज के अंदर किया जाता है उसको Internal Trade या तो फिर होम Trade भी कहा जाता है, राइट right? याद रखना, because यहाँ पे होम Trade करते हैं हम, सारी ट्रांजैक्शन जो है बाइंग एंड सेलिंग जो है उसको होम करेंसी में करते हैं। होम करेंसी मतलब क्या, तो हमारे कंट्री की करेंसी। तो अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो इंडिया में क्या चलता है, तो हम कहते हैं ना सबसे बड़ा रुपया, ठीक है। तो इंडिया में बेटा यहाँ पे क्या चलता है, तो इंडिया में यहाँ पे रुपीज चलता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं रुपीस की बात करूँ तो इंडिया में रुपीस चलता है और यही जो रुपीस है हमारी होम करेंसी है, अपने देश की करेंसी है, जो यहाँ पे इंडिया में बाइंग एंड सेलिंग, चाहे आप कोई भी स्टेट में कोई भी जगह पे करो, पैसा तो भाई रुपया चलता है, ठीक है। So rupees is the Indian currency जो यहाँ पे इंडिया में हर एक Internal Trade में यूज किया जाता है। अब Internal Trade करने के मेन दो तरीके होते हैं। एक तो आप यहाँ पे होलसेल Trade करते हो। बेटा होलसेल Trade क्या होता है, तो जब भी आप यहाँ पे बल्क Trade करते हो, हम कहते हैं ना थोक की दुकान है, होलसेलर है, होलसेल की दुकान है। तो देखिए होलसेलर एक ऐसा व्यक्ति होता है जो यहाँ पे बल्क में बाइंग एंड सेलिंग करता है, ठीक है। होलसेलर कमोडिटीज किसको सेल करता है, तो होलसेलर जनरली अगर आप देखोगे तो कंज्यूमर से डायरेक्टली Trade नहीं करता, होलसेलर यहाँ पे कमोडिटी सेल करता है रिटेलर को। तो यहाँ पे बेटा अगर आप एक बेसिक यहाँ पे सप्लाई चेन या सप्लाई सप्लाई पाइपलाइन देखोगे तो एक बेसिक से अगर सप्लाई पाइपलाइन देखो तो सबसे पहले बेटा हमेशा आपका कौन आता है, सबसे पहले हमेशा आता है आपका मैन्युफैक्चरर, या तो आप इसको प्रोड्यूसर भी कह सकते हो। मैन्युफैक्चरर या प्रोड्यूसर वो व्यक्ति होता है जो गुड्स को बनाता है। अरे बनेगा तभी तो बेचोगे ना, गुड्स होंगे नहीं तो बेचोगे क्या, ठीक है। तो यहाँ पे मैन्युफैक्चरर एंड प्रोड्यूसर सबसे पहले आता है जो यहाँ पे गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करते हैं, बनाते हैं। उसके बाद मैन्युफैक्चरर ये गुड्स किसको सेल करते हैं, तो वो जनरली एक होलसेलर को अपने गुड्स को लार्ज क्वांटिटीज में सेल करते हैं। अब बच्चे पूछते हैं मैम मैन्युफैक्चरर डायरेक्टली कंज्यूमर को सेल क्यों नहीं करता? एक सिंपल सा रीजन है, क्योंकि कंज्यूमर्स बहुत ज्यादा स्कैटर्ड है, ठीक है। गुड्स बनते हैं एक जगह बट बिकते हैं हर जगह, तो हर एक मैन्युफैक्चरर के पास उतनी कैपेसिटी या पॉसिबिलिटी नहीं होती, कैपेबिलिटी नहीं होती कि गुड्स को यहाँ पे large consumers different markets different places तक यहाँ पे पहुंचाया जा सके। इसलिए मैन्युफैक्चरर क्या कहता है कि भाई अपने को गुड्स बनाना आता है, गुड्स बनाएंगे, फिर वो उसको किसको सेल करता है, तो लार्ज लार्ज क्वांटिटीज में होलसेलर को सेल कर देते हैं। अब होलसेलर क्या करते हैं, क्या वो गुड्स डायरेक्टली यहाँ पे कंज्यूमर को देते हैं? नहीं। एज अ होलसेलर भी होलसेलर कुछ फ्यू प्लेसेस पे पाए जाते हैं, राइट। तो होलसेलर भी जनरली यहाँ पे छोटे छोटे क्वांटिटीज में डील नहीं करते, वो भी डायरेक्टली कंज्यूमर्स को नहीं बेचते, तो वो किसको बेचते हैं, वो जनरली यहाँ पे सेल करते हैं रिटेलर को। आपके घर के आजू बाजू जो भी किराने की दुकान है, दूध की डेयरी है, जहाँ पे आपको छोटे छोटे क्वांटिटीज़ में भी सामान मिल जाता है, इन सबको हम यहाँ पे रिटेलर्स कहते हैं। और ये रिटेलर्स वो व्यक्ति है जो यहाँ पे डायरेक्टली कस्टमर्स से कनेक्टेड होते हैं, जो अपने कस्टमर्स को ये कमोडिटीज़ बेचते हैं, राइट। तो इस पूरे चेन में जो होलसेलर और रिटेलर है, इन दोनों को कंबाइंड बेटा क्या कहा जाता है? इन दोनों को कंबाइंड बेटा ट्रेडर्स कहा जाता है। और ये वो ट्रेडर्स है जो यहाँ पे Internal Trade को फैसिलिटेट करते हैं, ट्रेड विद इन कंट्री को यहाँ पे फैसिलिटेट करते हैं या आगे बढ़ाते हैं। तो ये एक नॉर्मल सप्लाई चेन है। अब बच्चे पूछते हैं मैम इसमें एजेंट्स डिस्ट्रीब्यूटर्स भी आते हैं? हाँ बिल्कुल आ सकते हैं, ये बस एक एग्जाम्पल है। अगर आपको डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे लार्ज नेटवर्क पे करना है और कई जगहों तक आपको गुड्स को पहुंचाने हैं, तो ऐसे केस में ये चेन बड़ा होते जा सकता है, इसमें एजेंट्स डिस्ट्रीब्यूटर्स ऐड होते जा सकते हैं। ठीक है, ये बस एक एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे होलसेलर और रिटेलर्स मेन रोल प्ले करते हैं Internal Trade फैसिलिटेट करने में, या बेसिकली आप कह सकते हो गुड्स को फाइनल कंज्यूमर तक पहुंचाने के लिए। तो मैन्युफैक्चरर गुड बनाएगा, गुड्स की जरूरत किसको है? कस्टमर्स को। तो यहां से यहां तक गुड्स पहुंचाता कौन है? होलसेलर और रिटेलर। तो यहाँ पे बेटा सबसे पहले अगर मैं होलसेलर की बात करूं, जैसे मैंने कहा होलसेलर और रिटेलर सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं ट्रेड फैसिलिटेट करने में। तो यहाँ पे अगर मैं सबसे पहले होलसेलर की बात करूं तो क्या होता है होलसेलर या क्या होता है होलसेल ट्रेड? ठीक है, तो अगर बेटा मैं यहाँ पे होलसेल ट्रेड की बात करूं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे होती है कि होलसेलर कभी भी मैन्युफैक्चरर से परचेज करता है, राइट राइट? मैंने बोला ना मैन्युफैक्चरर गुड्स बनाता है, वो किसको बेचता है? होलसेलर को। तो होलसेलर कभी भी यहाँ पे बाइंग एंड सेलिंग जो करता है वो लार्ज क्वांटिटीज में यहाँ पे खरीदता है, बल्क में मैन्युफैक्चरर से गुड्स को खरीदता है। देखो बल्क में खरीदने के दो कारण है, एक यहाँ पे आप यहाँ पे अपने गोडाउन में गुड्स स्टोर करोगे जब तक उसकी डिमांड नहीं आती, दूसरा यहाँ पे जब हम बल्क बाइंग करते हैं तो जाहिर सी बात है वो काफ़ी सस्ता भी पड़ता है। तो यहाँ पे होलसेलर बाइंग एंड सेलिंग हमेशा लार्ज क्वांटिटीज, या तो आप चाहो तो इसको बल्क क्वांटिटीज भी कह सकते हो। ठीक है, उसके अलावा हर वो व्यक्ति जो ये काम करता है, हर वो व्यक्ति जो यहाँ पे मैन्युफैक्चरर से लार्ज क्वांटिटीज में गुड्स को परचेस करके रिटेलर को कंपेरेटिव स्मॉलर क्वांटिटीज में गुड्स बेचता है, हर वो व्यक्ति को होलसेलर कहा जाता है। ठीक है, तो ये जो आप काम करते हो ये होलसेल ट्रेड है। जो व्यक्ति ये काम करता है उसको यहाँ पे क्या कहा जाता है? तो उसको यहाँ पे होलसेल ट्रेड, सॉरी होलसेलर कहा जाता है, राइट राइट? याद रखिएगा होलसेलर हमेशा बल्क क्वांटिटी में, या तो आप कह सकते हो लार्ज क्वांटिटी में यहाँ पे मैन्युफैक्चरर से गुड्स को परचेस करेगा और ये परचेस करके स्मॉलर क्वांटिटीज में देगा किसको? तो रिटेलर को। तो होलसेलर कोई चीज़ बनाना या कोई चीज़ प्रोड्यूस करना ये काम नहीं करता, वो बस यहाँ पे प्रोड्यूसर से लेता है, रिटेलर को देता है। अब अगेन बच्चे सवाल पूछते हैं कि मैम रिटेलर डायरेक्टली भी तो मैन्युफैक्चरर से ले सकता है। हम बिल्कुल ले सकता है, बट मैन्युफैक्चरर को हमेशा अपने गुड्स को एक साथ फटाफट बेचने होते हैं, वो भी लार्ज क्वांटिटीज में एंड जनरली कैश ट्रांजैक्शंस में।
ये क्यों? क्योंकि सो that वो आगे की मैन्युफैक्चरिंग का काम शुरू कर सके। अब रिटेलर के पास उतनी जगह नहीं होती कि वो लार्ज क्वांटिटीज में गुड्स को स्टोर कर सके और ना ही उतने पैसे होते हैं कि वो यहाँ पे डायरेक्ट पेमेंट कर सके, राइट राइट? और इसीलिए यहाँ पे होलसेलर का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, राइट राइट? तो एक तरीके से इनको क्या कहते हैं बेटा, मिडिल मैन कहते हैं। किन के बीच में मिडिल मैन? तो जैसे मैंने यहाँ पे आपको चेन बताई थी, तो सबसे पहले मैन्युफैक्चरर है, उसके बाद होलसेलर है, उसके बाद रिटेलर है। तो यहाँ पे मैं कह सकती हूँ कि जो होलसेलर है वो एक तरीके से connecting line between the manufacturer and the retailer है, जो मैन्युफैक्चरर को रिटेलर से कनेक्ट करता है। इसीलिए होलसेलर को यहाँ पे क्या कहा जाता है, एक तरीके से मिडिलमैन कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है बेटा, मिडिलमैन यहाँ पे कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं। उम्मीद करती हूँ कि भाई आपको होलसेल ट्रेड यहाँ पे अच्छे से समझ में आया होगा, कौन होलसेलर होता है ये भी आपको समझ में आया होगा। बट थोड़ा सा यहाँ पे अगर डिटेल में जानने की कोशिश करें तो इसीलिए हम यहाँ पे पढ़ते हैं कुछ फीचर्स, या तो आप इसको कह सकते हो characteristics of a wholesale trade, ठीक है। अब मैं अगर होलसेल ट्रेड की बात करूं, सबसे पहले तो मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया कि एक लिंक है between the manufacturer and the retailer, जो इन दोनों को यहाँ पे कनेक्ट करता है या फिर जोड़ता है। सेकेंड इंपॉर्टेंट फीचर यहाँ पे क्या कहता है कि वो जनरली लार्ज क्वांटिटीज में, या तो मैंने आपको कहा इसको आप बल्क भी लिख सकते हो, तो जनरली ये बल्क क्वांटिटीज में डील करते हैं, बहुत बड़े बड़े लार्ज क्वांटिटीज में यहाँ पे मैन्युफैक्चरर से परचेस करते हैं और उसको कंपेरेटिवली स्मॉलर क्वांटिटीज में रिटेलर्स को सेल करते हैं, ठीक है। उसके अलावा नेक्स्ट चीज यहाँ पे क्या है कि जनरली इनके पास आपको वैरायटीज नहीं मिलेगी। जैसे आप एक रिटेल की दुकान में जाते हो तो आपको कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम, किराना, बिस्किट, केक, ब्रेड, बटर सब कुछ मिल जाएगा, बट होलसेलर के पास इतने सारे डिफरेंट लाइन ऑफ प्रोडक्ट्स नहीं मिलते। जनरली इनकी एक लाइन ऑफ प्रोडक्ट की स्पेशलिटी होती है। जैसे अगर कोई शक्कर का होलसेलर है तो उसके पास आपको सिर्फ शक्कर मिलेगा, हाँ इसमें डिफरेंट क्वालिटीज वैरायटीज मिल सकती है, बट शक्कर के अलावा गेहूँ, दाल, चना, ब्रेड, बटर सब कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि इनके पास generally large amount of capital होना जरूरी है। अब देखिए यहाँ पे मैं मैन्युफैक्चरर से बल्क में परचेस कर रही हूँ, अब मैं अगर बड़े-बड़े क्वांटिटीज में परचेस कर रही हूँ बट इतना क्वांटिटी एक साथ बिकेगा नहीं, तो मान के चलो कि यहाँ पे मैंने लेट से 500 क्विंटल्स ऑफ गेहूँ मैंने फार्मर से खरीदा, मैन्युफैक्चरर से खरीदा, ठीक है। अभी 500 क्विंटल्स मेरा एक साथ नहीं बिकेगा, थोड़ा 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 करके जैसे जैसे डिमांड आएगी रिटेलर मेरे से खरीदते जाएगा, बट तब तक तो मेरा पैसा ब्लॉक है ना, और मुझे इतना ज़्यादा लार्ज क्वांटिटी अगर स्टोर करना है तो उतनी बड़ी जगह, उतना बड़ा वेयर हाउस चाहिए, और इसीलिए मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैसे की भी ज़रूरत पड़ सकती है, राइट। तो यहाँ पे याद रखिएगा कि इन होलसेल ट्रेड आपको बहुत ज़्यादा अमाउंट स्टॉक में इन्वेस्ट करना पड़ता है और ये एक साथ पैसा आता नहीं है, ये धीरे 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 करके जैसे जैसे रिटेलर की डिमांड आती है वैसे वैसे पैसा आपके पास आता है, ठीक है। जैसे मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि ये जो है रिटेलर्स को कंपेरेटिवली स्मॉलर क्वांटिटी में सेल करता है। जैसे मैं अगर क्विंटल्स में खरीदती हूँ, ठीक है, हो सकता है रिटेलर मेरे से आके 500 किलो खरीदे, कोई 200 किलो खरीदे, कोई, अ, 300 किलो खरीदे, तो मैं बहुत बड़ी क्वांटिटीज में मैन्युफैक्चरर से खरीदती हूँ, फिर उनमें से थोड़ा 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 यहाँ पे किसको देती हूँ, रिटेलर को सेल करती हूँ। मैं जो खरीदती हूँ कंपेरेटिवली बहुत ज़्यादा लार्जर क्वांटिटी होती है। जनरली होलसेलर्स कभी भी अल्टीमेट कंज्यूमर्स को सेल नहीं करते जनरली, बट आज के तारीख में बहुत सारे होलसेलर्स ऐसे पाए जाते हैं जो होलसेल और रिटेल दोनों में डील करते हैं, रिटेल में भी प्रोडक्ट सेल करते हैं, बट ऑब्वियसली थोड़ा सा प्राइस डिफरेंस यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है कि इनकी प्रॉफिट मार्जिन जनरली लो होती है। क्यों? क्योंकि बेटा ये यहाँ पे क्वांटिटी डील्स करता है। देखिए बेटा कैसे होता है ना, जब आप बड़े-बड़े क्वांटिटीज में डील करते हो तो छोटे से छोटा प्रॉफिट मार्जिन में भी आपको जो एक्चुअल प्रॉफिट होता है वो जनरली लार्ज होता है। अब मान के चलो कोई कहेगा कि 2 रुपया किलो आप कमाओगे तो 2 रुपया बहुत छोटा लगता है, बट हर दिन आप मान के चलो यहाँ पे 5000 किलो का Business करते हो तो 5000 इंटू दो तो दिन का 10,000 कमा रहे हो ना, तो यहाँ पे महीने का 3 लाख हो गया ना, समझ रहे हो। तो ऐसे केस में बेटा होलसेलर्स की अगर बात करें तो भले इनका प्रॉफिट मार्जिन पर यूनिट बहुत कम होता है, बट because ये लार्ज क्वांटिटीज में डील करते हैं तो कंपेरेटिवली अच्छा खासा प्रॉफिट कमा लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज बेटा यहाँ पे क्या है कि ये हमेशा first intermediary in the distribution chain माने जाता है। क्यों फर्स्ट इंटरमीडियरी? जैसे मैंने आपको कहा कि सबसे पहले बेटा यहाँ पे कौन आता है, तो सबसे पहले आता है मैन्युफैक्चरर, उसके बाद कौन आता है, तो उसके बाद आता है आपका होलसेलर, होलसेलर के बाद बेटा कौन आता है, तो उसके बाद आता है आपका रिटेलर, और रिटेलर के बाद बेटा कौन आता है, तो उसके बाद आता है आपका कस्टमर, ठीक है। तो यहाँ पे टेक्निकली तो देखा जाए तो दोनों होलसेलर और रिटेलर इंटरमीडियरी है, मैन्युफैक्चरर और रिटेलर के बीच में होलसेलर है, तो ये आपका फर्स्ट इंटरमीडियरी हो गया। होलसेलर और कस्टमर के बीच में रिटेलर है, तो ये आपका सेकेंड इंटरमीडियरी हो गया। अब मैन्युफैक्चरर इंटरमीडियरी नहीं हो सकता क्योंकि क्या उसके पीछे कोई है नहीं। सिमिलरली कस्टमर इंटरमीडियरी नहीं होता क्योंकि यहाँ पे तो सप्लाई चेन ही खत्म हो जाता है। तो होलसेलर आपका फर्स्ट इंटरमीडियरी है, उसके बाद सेकेंड इंटरमीडियरी साइकिल को कौन कनेक्ट करता है, तो इसको हम रिटेलर कहते हैं, ठीक है। और इसीलिए भाई हमारा नेक्स्ट टॉपिक भी उसी से कनेक्टेड है। होलसेल ट्रेड हमने समझ लिया, अब हम यहाँ पे रिटेल ट्रेड को समझेंगे, सो that दोनों के बीच का जो छोटा मोटा डिफ्रेंसिएशन पॉइंट है वो भी आपके लिए यहाँ पे बिल्कुल क्लियर हो जाए। अगर मैं बेटा यहाँ पे रिटेल ट्रेड की बात करती हूँ, रिटेल ट्रेड हमेशा यहाँ पे बहुत छोटे छोटे क्वांटिटीज में किसको सेल करता है, तो जो फाइनल कंज्यूमर होता है, जो प्रोडक्ट को खरीदता है अपने यूज के लिए, अपने इस्तेमाल के लिए, अपने कंजम्पशन के लिए, ना कि आगे जाके बेचने के लिए। तो रिटेलर्स किन के साथ डील करता है, कंज्यूमर्स या कस्टमर्स के साथ डायरेक्टली डील करता है। रिटेलर्स अपने गुड्स होलसेलर से खरीदता है और इसको किसको बेचता है, कंज्यूमर को बेचता है। तो इसीलिए यहाँ पे रिटेलर को link between wholesaler and consumer कहा जाता है, जो इन दोनों को यहाँ पे कनेक्ट करता है, ठीक है। और इसीलिए भाई रिटेलर की अगर बात करें या रिटेल ट्रेड की बात करें तो इस ट्रेड को जो करता है उस व्यक्ति को रिटेलर कहा जाता है। तो जैसे मैंने कहा जो होलसेल का काम करता है वो होलसेलर, तो जो रिटेल का काम करता है वो यहाँ पे कौन बन जाएगा भाई साहब, रिटेलर बन जाएगा। बहुत सिंपल से कंसेप्ट है याद रखने के लिए, ठीक है। आगे जाते हैं, अब यहाँ पे हम रिटेलर के कुछ ऐसे फीचर्स या कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ेंगे जिससे कंसेप्ट थोड़ा सा और ज़्यादा हमारे लिए क्लियर हो जाएगा, राइट। रिटेलर की बेटा यहाँ पे बात की जाए तो सबसे पहली चीज़ ये last link in the distribution chain होता है, क्योंकि कंज्यूमर पे तो डिस्ट्रीब्यूशन चेन खत्म हो जाता है, राइट। तो लास्ट लिंक है, लास्ट इंटरमीडियरी है, लास्ट कड़ी है, ठीक है। उसके अलावा सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़, ये डायरेक्टली किसको बेचता है तो कंज्यूमर, या तो आप चाहो तो इसको कस्टमर भी कह सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज, रिटेलर हमेशा वैरायटी ऑफ गुड्स में डील करता है। देखिए wholesaler generally one line of product रखता है, एक चीज रखता है, भले उसमें वैरायटी हो, हर एक चीज उसके पास आपको नहीं मिलेगी। बट आप कोई रिटेलर के पास चले जाओगे, जैसे कि मान के चलो जनरल स्टोर्स है, तो वहाँ पे किराने का सामान, बेकरी का सामान, dairy products, cold drinks, ice creams, chips, snacking items, बहुत सारी वैरायटी ऑफ चीज़ें आपको एक रिटेलर के पास यहाँ पे आसानी से मिल सकती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़, वो हमेशा होलसेलर से स्मॉलर क्वांटिटीज में बाय करते हैं। देखो बेटा एक चीज़ समझो, होलसेलर अगर मान के चलो हम एक सिंपल से प्रोडक्ट का एग्जाम्पल लेते हैं, पैकेज ड्रिंकिंग वाटर, वो पानी की जो बॉटलें आती है हम उसका एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। मान के चलो यहाँ पे होलसेलर जब मैन्युफैक्चरर से बॉटल्स खरीदता है तो उसको कम से कम यहाँ पे पच्चीस हज़ार बॉटल्स का ऑर्डर देना होता है। रिटेलर वहां से सौ बॉटल्स भी लेके आ सकता है, राइट। तो कंपेयर करोगे तो होलसेलर जितने बड़े क्वांटिटी में मैन्युफैक्चरर से खरीदता है उससे कई गुना छोटे क्वांटिटी में रिटेलर यहाँ से होलसेलर के पास से खरीदता है, ठीक है। रिटेलर्स हमेशा because consumer से डायरेक्टली कनेक्टेड होता है, तो मुझे ऐसे एरिया में अपना business सेटअप करना है जहाँ पे आजू बाजू मुझे बहुत सारे कस्टमर्स या कंज्यूमर्स मिल सके। तो जो रेसिडेंशियल एरियाज होते हैं जहाँ पे लोग रहते हैं वहाँ पे रिटेलर्स की आपको हमेशा, इसीलिए आपके घर के आजू बाजू में हमेशा कहती हूँ क्योंकि घर के आजू बाजू आपको रिटेलर्स हमेशा मिलेंगे, because वहीं पे कस्टमर्स है, वहीं पे कंज्यूमर्स है, तो वहीं पे उनका business भी है, ठीक है। आगे जाते हैं टू द नेक्स्ट पॉइंट जो कि कहता है कि ये personal relations with the customers भी रखते हैं। देखिए बेटा रिटेल ट्रेड में बहुत ज़्यादा कंपटीशन है। अगर कोई दूध की डेयरी खोलता है तो एक नहीं दस खुल जाएगी, कोई किराने की दुकान है तो एक नहीं होगी, कोई मेडिकल स्टोर है तो एक नहीं होगी। तो अगर आपको कस्टमर रिटेन करना, अगर आपको चाहिए कि कस्टमर बार बार आप ही से आके परचेस करे, तो आपको कस्टमर्स के साथ एक बॉन्ड, लॉयल्टी रिलेशनशिप मेंटेन करनी होगी। और इसीलिए कुछ सर्विसेज जैसे फ्री एक्सचेंज देना, ठीक है, प्रोडक्ट चूज करने में मदद करना, फ्री होम डिलीवरी देना, ये सारी चीज़ें करके वो कस्टमर्स के साथ अच्छे रिलेशनशिप्स मेंटेन करने की कोशिश भी करते हैं। उसके अलावा ये जो रिटेलर्स है वो कस्टमर्स को डिफरेंट मीडियम से यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं, सो दैट वो अपने रिटेल प्रोडक्ट्स के बारे में उनको इन्फॉर्मेशन दे सके, जानकारी दे सके और, और ज़्यादा कस्टमर्स यहाँ पे अट्रैक्ट कर सके। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि यस ये मिडिल मैन है between the wholesaler and the consumer, इसीलिए इसको सेकेंड इंटरमीडियरी भी कहा जाता है, जो होलसेलर और कंज्यूमर के बीच में है as a connecting link, as an intermediary, जो इन दोनों को यहाँ पे कनेक्ट करता है, राइट। तो एक डिस्ट्रीब्यूशन चेन अगर पढ़ लिया तो उसमें ये बहुत सारी चीज़ें जो है आसानी से यहाँ पे क्लियर हो जाती है। और ज़्यादा क्लैरिटी के लिए यहाँ पे मैंने आपको इसके बारे में एक डिस्टिंग्विश दिया है, जिससे कंसेप्ट बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा कि एक्चुअल में होलसेलर और रिटेलर के बीच में डिफ्रेंसिएशन क्या है। ठीक है, तो इसको ज़रूर पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब देखिए, सबसे पहले मैं अगर होलसेलर की बात करूँ तो ये यहाँ पे इंडस्ट्रीज या तो मैन्युफैक्चरर से कंपेरेटिवली बहुत ज़्यादा लार्ज क्वांटिटीज़ में खरीदते हैं और बेचते किसको है, रिटेलर को बेचता है। रिटेलर की बात करूँ तो भाई वो फाइनल कंज्यूमर से डील करता है, उनको गुड्स और सर्विसेज बेचता है और खरीदता किससे है, तो भाई ये यहाँ पे होलसेलर से प्रोडक्ट्स खरीदता है। तो होलसेलर मैन्युफैक्चरर से लेगा, रिटेलर को देगा। वहीं अगर एक रिटेलर है तो वो होलसेलर से लेगा, कस्टमर को देगा। तो ये एक मेन डिफरेंस सबसे पहले हो गया कि इनके जो बायर और सेलर है वो डिफरेंट है। ठीक है, लिंक की बात करें तो भाई होलसेलर, मैन्युफैक्चरर, रिटेलर के बीच में कनेक्टिंग लिंक है। जब भी रिटेलर की बात करें तो होलसेलर और कंज्यूमर के बीच में ये एक कनेक्टिंग लिंक है। ठीक है, प्राइस की बात करें तो भाई इनका प्रॉफिट मार्जिन कम होता है, तो अगर आप प्रोडक्ट प्राइस देखो तो होलसेलर के पास आपको सस्ता मिलता है, रिटेलर के पास आपको महंगा मिल सकता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कंपटीशन की बात करो तो भाई होलसेल ट्रेड में बहुत ज़्यादा रिस्क है, पैसा इन्वेस्ट होता है, बहुत ज़्यादा कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है, तो होलसेल ट्रेड करने वाले लोग कम है, रिटेल ट्रेड करने वाले लोग बहुत ज़्यादा है, इसलिए वहाँ पे कॉम्पिटिशन भी बहुत ज़्यादा है, राइट। वॉल्यूम ऑफ ट्रांजैक्शन की बात करो तो भाई ये लोग लार्ज क्वांटिटीज में डील करते हैं, इसलिए इनका एक एक ट्रांजैक्शन यहाँ पे लाखों का होता है। रिटेलर यहाँ पे कंज्यूमर्स को बहुत स्मॉलर क्वांटिटीज में बेचते हैं, तो टेंस एंड हंड्रेड्स का भी इनका ट्रांजैक्शन हो सकता है, राइट। जैसे मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, होलसेल Business करने के लिए बहुत ज़्यादा कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है, तो कैपिटल रिक्वायरमेंट जो है यहाँ पे ह्यूज होता है। जबकि रिटेल Business की बात करूँ तो कंपेरेटिवली कम कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है, तो भाई कैपिटल रिक्वायरमेंट यहाँ पे कम हो जाता है। डील्स इनकी बात करूँ या प्रोडक्ट्स की बात करूँ तो इनके पास generally one line of product होगा, बहुत सारे प्रोडक्ट्स और उनकी वैरायटीज नहीं होगी। जबकि रिटेलर्स की बात करूँ तो येस इनके पास बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट कैटेगरीज और उसमें बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज भी ज़रूर होगी। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे एरिया ऑफ ऑपरेशन की बात करूँ तो भाई ये जो होलसेल है यहाँ पे अलग-अलग सिटीज़ में भी सप्लाई करता है, तो होलसेल Business एक जगह पे है बट उनके जो कस्टमर्स है, जो रिटेलर्स है, वो अलग अलग एरियाज में है जहाँ पे वो ऑर्डर लेके अपने प्रोडक्ट्स को सप्लाई करते हैं, ठीक है। जबकि रिटेल Business की बात करूँ तो भाई वो अलग अलग एरिया में सेटअप होता है और उसीलिए उसी एरिया में उनके कस्टमर्स या कंज्यूमर्स होते हैं। सेलिंग की बात करूँ तो यहाँ पे कम से कम आर्ट ऑफ सेलिंग रिक्वायर्ड होता है, वो डिस्प्ले करना, मैनिक्वीन्स, बड़े बड़े शोरूम, एडवर्टीजमेंट, ये मिनिमम होता है। जबकि रिटेल ट्रेड की बात करूँ तो कॉम्पिटिशन ज़्यादा है, इसीलिए art of selling, advertisement, mannequin setup करो, शोरूम बनाओ, कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने की रिक्वायरमेंट ज़्यादा हो जाती है। होलसेल ट्रेड में एडवर्टीजमेंट मिनिमम होती है या ना के बराबर होती है, रिटेल ट्रेड में ज़्यादा एडवर्टीजमेंट की ज़रूरत यहाँ पे पड़ सकती है, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं। अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे एक होलसेलर की सर्विसेज और एक रिटेलर की सर्विसेज कि भाई होलसेलर क्या डिफरेंट सर्विसेज देखता है एक मैन्युफैक्चरर को और दूसरा रिटेलर को। देखो होलसेलर कनेक्टिंग लिंक है जो मैन्युफैक्चरर से गुड्स बाय करता है, रिटेलर को सेल करता है, दोनों के साथ डील करता है तो दोनों को डिफरेंट डिफरेंट सर्विसेज देनी होगी, राइट। तो यहाँ पे सबसे पहले हम पढ़ेंगे services of a wholesaler to the manufacturer कि मैन्युफैक्चरर को वो क्या डिफरेंट डिफरेंट सर्विसेज देता है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो भाई यहाँ पे मैन्युफैक्चरर ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन कर सके। देखिए एज अ मैन्युफैक्चरर या एज अ प्रोड्यूसर आप जैसे Economics में पढ़ते हो कि जितने लार्जर क्वांटिटीज़ में आप बनाओगे उतना आपको इकोनॉमीज ऑफ स्केल का बेनिफिट मिलेगा। बेसिकली उतना आपका जो cost of production per unit है वो कम होते जाएगा। बेटा देखो आप कम से कम क्वांटिटी, स्मॉलर क्वांटिटीज़ में बनाओगे तो रॉ मटेरियल महंगा पड़ेगा, लेबर महंगा पड़ेगा, फुल कैपेसिटी यूटिलाइजेशन नहीं होगा, तो बेसिकली चीज़ महंगी बनेगी इन शॉर्ट, ठीक है। बड़े क्वांटिटीज में बनाओगे तो सारी चीज़ें सस्ती पड़ेगी, तो पर प्रोडक्ट जो आपका कॉस्ट है वो कम होते जाएगा। यहाँ पे जो होलसेलर है वो मैन्युफैक्चरर से बड़े-बड़े क्वांटिटीज में परचेज करता है, वो खरीदता है तभी तो मैन्युफैक्चरर बना पाता है, राइट। वरना मैन्युफैक्चरर ने बड़े-बड़े क्वांटिटी में बना लिया बट होलसेलर उससे खरीद ही नहीं रहा है, छोटे-छोटे क्वांटिटी में खरीद रहा है, तो मैन्युफैक्चरर बनाएगा कैसे, ठीक है। तो ऐसे केस में जो होलसेलर है वो यहाँ पे लार्ज स्केल में मैन्युफैक्चरर से चीज़ें परचेज करके मैन्युफैक्चरर को एक तरीके से एक मौका देता है कि वो बल्क में प्रोड्यूस कर सके और उनको लार्ज स्केल प्रोडक्शन के बेनिफिट्स मिल सके, जिसका कॉस्ट पर यूनिट जो है उनका रिड्यूस हो सके, ठीक है। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ बेटा यहाँ पे क्या है, तो हेल्प्स इन मार्केटिंग फंक्शन। अब देखिए जनरली जो मैन्युफैक्चरर होता है उनका मेन यहाँ पे काम क्या होता है, चीज़ों को बनाना। ये चीज़ों की मार्केटिंग एडवर्टीजमेंट कैसे करनी है, इसको कैसे बेचना है, उनको इसका ज़्यादा नॉलेज नहीं होता। तो यहाँ पे ये काम में होलसेलर्स कहीं ना कहीं उनकी मदद करते हैं, ठीक है। यहाँ पे होलसेलर्स अपनी सेल्स फोर्स लगाते हैं, अपनी टीम ऑफ एजेंट्स यहाँ पे अप्लाई करते हैं, जो यहाँ पे अलग-अलग रिटेलर्स जो डिफरेंट लोकेशंस में है वहाँ पे रिटेलर्स के पास जाके सैंपल्स दिखा के, प्रोडक्ट दिखा के उनसे ऑर्डर्स लेकर आते हैं। तो मैन्युफैक्चरर को खुद अपने प्रोडक्ट रिटेलर्स तक पहुंचाना, बेचना, ये काम नहीं करना पड़ता, वो बस चीज़ें बनाने में, प्रोड्यूस करने में फोकस करता है। होलसेलर्स अपनी टीम सेटअप करके ये प्रोडक्ट सैम्पल्स के साथ रिटेलर्स के पास भेजते हैं और डिफरेंट डिफरेंट रिटेलर्स से ऑर्डर्स लेकर आते हैं, ठीक है। उसके अलावा जो रिटेलर्स होते हैं उनको वो कन्विंस करते हैं कि उनके प्रोडक्ट्स को यहाँ पे अपने अपने स्टोर्स पे डिस्प्ले करें। जैसे आपने काफ़ी बार अपने घर के आजू बाजू ने दुकानों में देखा होगा, ऐसे ऊपर सीलिंग से स्टिकर्स लटकते हुए, ठीक है। या ऐसे कोई भी ना जनरल स्टोर्स में जाओगे तो सामने ऐसे बड़ा सा ट्रांसपेरेंट डेयरी मिल्क का बॉक्स होता है जिसपे आजू बाजू सब जगह कैडबरी कैडबरी लिखा होता है। तो ये क्या है? तो एक तरीके से प्रोडक्ट एडवर्टीजमेंट है, ठीक है। तो अलग अलग प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले करके, कांच में लगा के, ठीक है, स्टिकर्स लगा के, बॉक्सेस लगा के, हर जगह प्रिंट करके रिटेलर्स को वो लोग कन्विंस करते हैं कि भाई आप हमारे प्रोडक्ट का अपने रिटेल शॉप पे, अपने दुकानों पे एडवर्टीजमेंट करो, क्योंकि एडवर्टीजमेंट एक तरीके से सेल्स प्रमोट करता है और ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स करने में मदद करता है। उसके अलावा वो एक्सपर्ट एडवाइस भी यहाँ पे देते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जनरली क्या होता है, तो मैन्युफैक्चरर प्रोडक्ट बनाता तो है, बट कंज्यूमर्स को एग्जैक्टली क्या चाहिए वो कैसे पता चलेगा, क्योंकि मैन्युफैक्चरर तो डायरेक्टली कहीं से भी कंज्यूमर से कनेक्टेड नहीं है। तो होलसेलर एक तरीके से इन अ वे रिटेलर की मदद से consumer feedback and information collect करता है। अब काफ़ी बार हम प्रोडक्ट खरीदते हैं, ठीक है, प्रोडक्ट खरीदने के बाद हमें अच्छा नहीं लगता है तो हम सामने जाके बोलते हैं यार ये लास्ट टाइम मैंने लिया था बिल्कुल अच्छा नहीं था, ठीक है, या ये तो अभी पुराना सा हो गया, या ये तो बहुत अच्छा था यार लास्ट टाइम लिया था वही सेम चीज़ दे दो। तो ये जो भी कंज्यूमर नीड्स वांट्स फीडबैक होता है वो एक तरीके से रिटेलर से कलेक्ट करके यही फीडबैक वो यहाँ पे मैन्युफैक्चरर को देते हैं, सो दैट इन इंफॉर्मेशन से जो प्रोड्यूसर्स या मैन्युफैक्चरर है वो अपने प्रोडक्शन में चेंजेस कर सके। अगर उनको फीडबैक मिलता है कि भाई ये प्रोडक्ट में ये चीज़ अच्छी नहीं थी तो उसको बदल सके, उनको फीडबैक मिलता है कि भाई ये तो पुराने ज़माने का हो गया तो अपने डिज़ाइंस बदल सके, क्योंकि मैन्युफैक्चरर का प्रोडक्ट बेटा तब बिकेगा जब वो कस्टमर्स के नीड्स एंड वांट्स के हिसाब से होगा, राइट। तो उनको कैसे पता चलेगा, तो यहाँ पे होलसेलर एंड रिटेलर उनको मदद करते हैं, राइट। उसके बाद बेटा नेक्स्ट चीज़ क्या आती है, तो स्टोरेज। अब मैन्युफैक्चरर जनरली बनाता है बल्क क्वांटिटी में, लेकिन बल्क क्वांटिटी में बनाने के बाद बेटा वो बिकेगा सारा प्रोडक्ट एक साथ नहीं, जैसे जैसे डिमांड आएगी आप उसको थोड़ा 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 करके बेचते जाओगे, बट जब तक डिमांड नहीं आती तब तक आपको प्रोडक्ट को सेफली कहीं पे स्टोर करना है, जिसके लिए लगते हैं बड़े बड़े गोडाउन्स या तो वेयर हाउसेस। अब इतने बड़े गोडाउन जनरली मैन्युफैक्चरर के पास नहीं होते, और होते भी है तो रॉ मटीरियल स्टोर करना है, ऐसे में फिनिश गुड स्टोर करना है, उसके लिए लगता है। तो ऐसे केस में ये स्टोरेज का यहाँ पे जिम्मेदारी कौन लेता है भाई, ये स्टोरेज की जिम्मेदारी पूरी लेता है होलसेलर। और जिम्मेदारी सिर्फ नहीं बेटा, रिस्क भी उठाना पड़ता है, क्योंकि आपने वेयर हाउस में इतने लाखों करोड़ों का सामान आपने स्टोर करा है, मान के चलो कल उठ के कोई अनहोनी घटना घट गई, एक्सीडेंट हो गया, फायर लग गया या फ्लड आ गया, गुड्स डैमेज हो गए, तो नुकसान भी भारी भरकम हो सकता है। लेकिन ये पूरी जिम्मेदारी कौन उठाता है, रिस्क कौन उठाता है, तो होलसेलर उठाता है। उसके अलावा फाइनेंशियल असिस्टेंस देना। बेटा फाइनेंशियल असिस्टेंस आप यहाँ पे कैसे देते हो? देखिए सबसे पहले जब मैं मैन्युफैक्चरर से चीज़ें खरीदती हूँ, ठीक है, मैन्युफैक्चरर का काम क्या है, गुड्स बनाओ, बेचो, पैसा आया वापस बनाना शुरू करो। तो इसके लिए अगर मुझे प्रोडक्शन साइकिल को कंटिन्यू रखना है, ठीक है, तो पैसा हाथ में होना जरूरी है, क्योंकि पैसा नहीं है तो रॉ मटेरियल कहाँ से आएगा, लेबर कहाँ से आएगा, मशीनरी कहाँ से आएगी, प्रोडक्शन कैसा करोगे, ठीक है। तो ऐसे केस में बेटा फाइनेंशियल असिस्टेंस उनको कौन देता है, होलसेलर। कैसे देता है, तो सबसे पहले वो जब भी यहाँ पे ऑर्डर प्लेस करते हैं, राइट, जैसे मैं कहती हूँ कि मुझे ये चीज़ दस लाख यूनिट्स चाहिए, ठीक है, तो ऐसे केस में उसको बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल लेबर लगेगा उसके लिए पैसा चाहिए। तो जनरली होलसेलर जब भी ऑर्डर प्लेस करते हैं तो उसका एडवांस भी देते हैं कि भाई इतना पैसा एडवांस ले ले, वो एडवांस से मैन्युफैक्चरर चीज़ें लाके प्रोडक्शन कर सकता है, फाइनल गुड्स बन के बेच देगा, तब बाकी का पैसा भी आ जाएगा। तो एक तो ये फ़ायदा होता है। दूसरी चीज़ बेटा यहाँ पे क्या होती है, जो मैन्युफैक्चरर होते हैं उनको मिनिमम कैपिटल इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत पड़ती है। अब देखिए यहाँ पे जनरली क्या होता है, मान के चलिए कि मुझे होलसेलर अगर एडवांस नहीं देता, अब मैंने तो गुड्स बनाए नहीं, बनाए नहीं, बिक-, बिके नहीं, बिके नहीं, तो मेरे पास पैसा है नहीं। तो ऐसे केस में मुझे गुड्स बनाने के लिए तो पैसा चाहिए। फिर ऐसे केस में बैंक में जाओ, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट जाओ, लोन लो, लोन लूँगी तो ब्याज भरना पड़ेगा, तो उसमें तो बेटा मेरा ही नुकसान होगा। तो इसीलिए जब होलसेलर मुझे एडवांस देता है, मेरे हाथ में पैसे आते हैं जिससे गुड्स बन जाते हैं, तो मेरी ये जो लोन लेना, क्रेडिट लेना, उसका इंटरेस्ट पे करना, ये सारी झंझट, डिपेंडेंसी, कॉस्ट कम हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं टू द नेक्स्ट, जो कि है बेयरिंग द रिस्क। अब जैसे मैंने ऑलरेडी कहा कि यहाँ पे गुड्स बनने के बाद मैन्युफैक्चरर तो होलसेलर को थोप देता है, ठीक है, सौंप देता है बोलूँगी, बट एक तरीके से भाई उनको पास ऑन हो ही जाता है। बट यहाँ पे जब तक उसकी डिमांड नहीं आती, या मान के चलो, अ, फैशनेबल आइटम है जैसे कि कपड़े, जूते, घड़ी, अब इनकी फैशन बेटा हवे की तरह बदलते रहती है, बदलते रहती है, बदलते रहती है, ठीक है। तो ऐसे केस में मान के चलो कोई फैशनेबल प्रोडक्ट है जैसे कि क्लोथिंग आइटम्स, तो ऐसे केस में हमने कपड़े बनाए, हमने तो फटाफट बना के मैन्यु-, मैन्युफैक्चरर ने होलसेलर को बेच दिए। अब अगर उसकी फैशन चली गई, आउटडेटेड हो गया, तो नुकसान किसका, होलसेलर का। ये इतने बल्क क्वांटिटी में मैन्युफैक्चरर से लेके स्टोर किसको करना है, होलसेलर को। वो गुड्स को कुछ हो गया तो नुकसान किसका, होलसेलर का, तो एक तरीके से आप देख सक-, देख सकते हो ये जो सारा रिस्क होता है ना, storage risk, spoilage risk, fashion change हो गया तो नुकसान होना, ये रिस्क मेजॉरिटी होलसेलर के ऊपर आ जाता है, राइट। उसके अलावा फैसिलिटेट्स प्रोडक्शन कंटिन्यूटी। देखिए बेटा, यहाँ पे अगर मैं एक प्रोड्यूसर हूँ और मुझे अगर यहाँ पे प्रोडक्शन कंटिन्यूस करते रहना है, मतलब मैंने प्रोडक्ट बनाया बेचा, वापस बनाया बेचा, वापस बनाया बेचा, अगर ये साइकिल मुझे कंटिन्यूस यहाँ पे रखनी है तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि मेरे पास उतनी पैसे और जगह हो, ठीक है। तो पैसा मुझे होलसेलर देता है एडवांस देके, जगह मुझे मिलती है क्योंकि गुड्स बनाया बेच दिया, सारी झंझट अभी होलसेलर उठाता है, वो अपने गोडाउन में रखता है, तो मेरे पास जगह होती है तो मैं गुड्स बनाती हूँ बेचती हूँ, बनाती हूँ बेचती हूँ। ये कारण होलसेलर है। अगर होलसेलर नहीं होता, मैं गुड्स बनाती स्टोर करती, जब तक वो बिकता नहीं तब तक पैसा आता नहीं, तो आगे का प्रोडक्शन मैं कैसे करती, कैसे? और इसके कारण हो सकता है शॉर्टेज भी आता, क्योंकि मैं गुड्स बेच रही हूँ, ठीक है, डिमांड आ रही है, बेचे जा रही हूँ, बेचे जा रही हूँ, अब गुड्स खत्म हो गए, अब जब डिमांड आएगी तो तुरंत तो गुड्स बन नहीं जाएंगे, गुड्स बनने में समय लगता है, तो तब तक शॉर्टेज भी हो सकती है। तो ये सारी जो प्रॉब्लम्स है ना, उसका हल कौन है बेटा? यहाँ पे होलसेलर है, जो ये प्रॉब्लम्स ऑफ मैन्युफैक्चरर को सॉल्व करता है या ये डिफरेंट सर्विसेज मैन्युफैक्चरर को देता है, ठीक है। एक तो वो मैन्युफैक्चरर से कनेक्टेड है तो उनको तो बहुत सारी यहाँ पे सर्विसेज दी, पर दूसरा वो किससे कनेक्टेड है? तो रिटेलर से, दोनों के बीच का इंटरमीडिएरी होलसेलर है। तो दूसरा वो किससे कनेक्टेड है? गुड्स बेचता किसको है एक होलसेलर, तो एक रिटेलर को यहाँ पे सेल करता है। तो सर्विसेज ऑफ रिटेलर की बात करूँ तो सबसे पहले यहाँ पे बात आती है अवेलेबिलिटी ऑफ गुड्स। बेटा देखो, रिटेलर गुड्स को थोड़े-थोड़े क्वांटिटी में खरीदता है क्योंकि उसको अलग-अलग ब्रांड्स एंड प्रोडक्ट्स की बहुत सारी वैरायटी अपने दुकानों में स्टोर करनी होती है। तो ऐसे केस में जैसे जैसे डिमांड आती है वो होलसेलर के पास जाके गुड्स थोड़ा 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 करके लेके आता है। लेकिन जब डिमांड आए, वो जाए मांगने जाए, तब होलसेलर के पास होना चाहिए। होलसेलर बल्क स्टॉक अपने गोडाउन्स में स्टोर करके रखता है, सो that जैसे जैसे डिमांड आए वो रिटेलर्स को सप्लाई करते जाए और रिटेलर्स के यहाँ पे कंटिन्यूस स्टॉक अवेलेबल हो और वो कस्टमर्स की needs and wants and demands को पूरा कर सके, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज बेटा यहाँ पे क्या है, तो ग्रांट ऑफ क्रेडिट। भले होलसेलर जब भी मैन्युफैक्चरर से गुड्स खरीदता है तो एडवांस पेमेंट देता है, कैश ट्रांजैक्शंस करता है, पर जब वो रिटेलर्स को गुड्स सेल करता है तो रिटेलर के पास जनरली उतना सरप्लस पैसा या कैश नहीं होता कि वो पैसा देके गुड्स लेकर आए। तो रिटेलर जनरली क्या कहते हैं कि भाई देख, थोड़ा सा मैं एडवांस दे दूंगा, बट बाकी का पैसा जैसे जैसे गुड्स बिकते जाएंगे मेरे पास पैसा आते जाएगा, वैसे हम आपको देते जाएंगे। तो ऐसे केस में मोस्ट ऑफ द टाइम जो होलसेलर्स है वो रिटेलर्स को गुड्स क्रेडिट पे, या तो आप हिंदी में कह सकते हो उधारी पे यहाँ पे देते हैं।
राइट। रिटेलर्स जनरली पेमेंट कब करते हैं? जब कस्टमर्स को गुड्स बेच के उनका पैसा आता है। वैसे वो धीरे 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 करके यहाँ पे होलसेलर्स को पे करते हैं। तो यहाँ पे क्रेडिट भी रिस्क बेटा कौन उठाता है? होलसेलर उठाता है, ठीक है। उसके बाद बेटा नेक्स्ट चीज यहाँ पे क्या है, तो रिस्क शेयरिंग। ये रिस्क शेयरिंग की बेटा यहाँ पे अगर बात करूँ तो देखिए रिटेलर्स जो होते हैं जनरली होलसेलर क्या करता है, उनकी एक सेल्स टीम होती है, राइट। तो आप यहाँ पे रिटेलर्स के पास डिफरेंट डिफरेंट सैम्पल्स लेके जाते हो अलग अलग प्रोडक्ट्स के। रिटेलर्स को जो चीज़ें अच्छी लगती है वो उसका आपको ऑर्डर देता है। तो ऑर्डर क्वांटिटी आप नोट करते हो, नोट करके आप जाते हो वापस, वापस जाके आप इन ऑर्डर्स को पैक करके ट्रांसपोर्ट करते हो रिटेलर्स के शॉप पे। अब ऐसे केस में मान के चलो आपने कोई एक रिटेलर का ऑर्डर दिया, ऑर्डर आपने यहाँ पे अच्छे से पैक करके आपके ट्रक में डाल दिया। अब ये ट्रक में गुड्स डैमेज हो गए, लोडिंग में डैमेज हो गए या अनलोडिंग में डैमेज हो गए या ड्यूरिंग ट्रांजिट डैमेज हो गए, बट गुड्स अगर डैमेज हो गए तो नुकसान किसका? आप रिटेलर्स को डैमेज गुड दोगे तो वो तो आपको पैसा नहीं देगा। तो यहाँ पे नुकसान किसका हुआ? ट्रांसपोर्टेशन कौन करा रहा था? होलसेलर। तो नुकसान झेलना किसको होगा? होलसेलर को, ठीक है। तो रिस्क भी भाई यहाँ पे एक तरीके से रिटेलर के बदले होलसेलर झेलता है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज बेटा यहाँ पे आती है स्पेशलाइज नॉलेज। अब देखिए होलसेलर डायरेक्टली प्रोड्यूसर से कनेक्टेड होता है, तो प्रोड्यूसर क्या बना रहा है, आगे क्या बनाने वाला है, क्या नए प्रोडक्ट्स वो बना रहा है, क्या इनोवेटिव प्रोडक्ट्स बना रहा है, इनके बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे होलसेलर्स के पास होती है। और वही इंफॉर्मेशन होलसेलर रिटेलर्स के थ्रू पास करके, रिटेलर्स को पास करके यहाँ पे उनको ये नए products, new technology, new innovations के बारे में यहाँ पे अपडेटेड रखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ बेटा यहाँ पे क्या है, तो दैट इज पब्लिसिटी। अब पब्लिसिटी की बात करूँ तो जैसे मैंने कहा कि होलसेलर्स जो है कहीं ना कहीं ये रिटेलर्स को कन्विंस करते हैं कि वो अपने शॉप्स में उनके प्रोडक्ट्स की एडवर्टीजमेंट करें, जैसे वो, अ, टैग्स लगाना, बैनर्स लगाना, बक्से रखना। तो एक तरीके से जो होलसेलर है वो अपने गुड्स को यहाँ पे एडवर्टाइज करते हैं रिटेलर के शॉप में। अब उनके प्रोडक्ट्स एडवर्टाइज होते हैं और अगर उसकी डिमांड आती है तो प्रोडक्ट्स तो रिटेलर्स के भी बिक रहे हैं ना। तो भले एडवर्टाइज अगर होलसेलर करता है बट फायदा तो बेटा कहीं ना कहीं रिटेलर को भी होता है कि भाई तू ये ले अपने दुकान पे चिपका दे या ऑफर दिखा दे। अब ऐसे केस में कस्टमर को पता चला, कस्टमर को पसंद आया, उन्होंने खरीदा, तो भाई प्रॉफिट तो रिटेलर का भी तो हुआ है कि नहीं? एब्सोल्युटली, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे, जो कि है यहाँ पे मार्केटिंग सपोर्ट प्रोवाइड करना किसको, तो यहाँ पे मार्केटिंग सपोर्ट दिया जाता है टू द रिटेलर्स। कैसे मार्केटिंग सपोर्ट दिया जाता है, तो देखिए जनरली यहाँ पे होलसेलर्स बहुत सारे डिफरेंट मार्केटिंग फंक्शंस निभाते हैं, ठीक है। जैसे रिटेलर्स को सैम्पल प्रोडक्ट्स देना, ठीक है, उनके यहाँ पे बैनर्स, पोस्टर्स, ऑफर्स लगाना, प्रोडक्ट्स की डिस्प्ले करना, स्टिकर्स लगाना, ये सारी चीज़ें यहाँ पे करके रिटेलर्स को एक तरीके से वो सपोर्ट करते हैं बाय मार्केटिंग द प्रोडक्ट्स जो उनके शॉप में अवेलेबल है, सो दैट लोग उसको पसंद करें और लोग उसको डिमांड करें और रिटेलर्स का भी बेनिफिट हो, राइट। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज बेटा क्या है, तो इकोनॉमीज ऑफ स्केल।
ठीक है बेटा, देखिए इकोनॉमीज ऑफ स्केल बेसिकली क्या होता है, तो ये होता है बल्क प्रोडक्शन। ज़्यादा क्वांटिटी में जब भी आप चीज़ों को बनाते हो, रिपीट करती हूँ, whenever you produce in higher quantities और लार्ज क्वांटिटीज और बल्क क्वांटिटीज, ऐसे केस में आपका जो cost per unit of the product होता है वो रिड्यूस होते जाता है because of bulk buying of raw material, full capacity utilization etcetera. Basically wholesaler यहाँ पे मैन्युफैक्चरर से बल्क में खरीदता है, तो होलसेलर को चीज़ें काफ़ी सस्ती पड़ती है, उनको सस्ती पड़ती है प्लस उनका प्रॉफिट मार्जिन भी कम होता है। तो एक तरीके से आप कह सकते हो कि ये जो चीज़ें सस्ती बनी बनी होलसेलर की वजह से, पर चीज़ें सस्ती बनी तो उसका बेनिफिट रिटेलर को भी मिला ना, क्योंकि चीज़ें जितनी सस्ती बनेगी उतना आपका प्रॉफिट का जो मार्जिन है वो बढ़ते जाएगा। जैसे अगर मैं एक सिंपल एग्जांपल देती हूँ, कोई भी चीज़ दस रुपए की है, ठीक है, अब ये चीज़ दस रुपए की है, आपने छः रुपए में बना ली तो चार रुपया मिल गया, आपने सात रुपए में बनाए तो सिर्फ तीन रुपया मिला, आपने आठ रुपए में बनाए तो सिर्फ दो रुपया मिला। तो चीज़ जितनी बेटा सस्ती बनाओगे ना उतना आपका प्रॉफिट मार्जिन बढ़ते जाएगा। तो बच्चे कहते हैं मैम अगर प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा ही चाहिए तो प्राइस बढ़ा दो। बात सही, लेकिन Economics क्या कहता है, अगर हम यहाँ पे प्राइस बढ़ाएंगे तो डिमांड कम हो जाएगी, ठीक है। तो इसके लिए भाई प्राइस बढ़ाना कोई स्मार्ट ऑप्शन नहीं होता। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जितना आप यहाँ पे रिड्यूस कर सको सबसे बेस्ट ऑप्शन यहाँ पे होता है, ठीक है। अब हम यहाँ पे आते हैं भाई दूसरे इंटरमीडिएरी के पास जो कि है रिटेलर। होलसेलर तो दुनिया भर की सर्विसेज देता है, लेकिन रिटेलर क्या करता है, ठीक है। तो रिटेलर की बात करूँ तो रिटेलर एक कनेक्टिंग लिंक है between the wholesaler and the customers. तो यहाँ पे हमें देखना है कि एज अ रिटेलर सबसे पहले आप आपके जो कंज्यूमर्स हैं उनको आप यहाँ पे क्या डिफरेंट सर्विसेज देते हो। सबसे पहली चीज़ यहाँ पे कंज्यूमर्स के लिए प्रोडक्ट या वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स यहाँ पे अवेलेबल रखना, ठीक है। देखिए कंज्यूमर को कोई भी प्रोडक्ट की अगर नीड और वांट होती है, मुझे कोई भी प्रोडक्ट की अगर जरूरत है, एक बेसिक सा एग्जाम्पल लेते हैं, मान के चलो कि कल हमें सैंडविच बनानी है, तो सैंडविच बनाने के लिए मुझे ब्रेड चाहिए, तो मैं अपनी नीड को कब पूरा कर पाऊंगी, जब मैं दुकान पे जाऊंगी, ब्रेड अवेलेबल होगा और मैं वो खरीद पाऊंगी, राइट। तो ऐसे केस में ये चीज़ों को कॉन्स्टेंटली अवेलेबल रखना, राइट, ये किसका काम है, रिटेलर का, जिससे एक तरीके से कंज्यूमर्स की जो भी नीड एंड वांट होती है वो इजीली यहाँ पे सेटिस्फाई हो सकती है। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़, रिटेलर्स के पास हमेशा वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स एक जगह पे अवेलेबल होता है। आप साबुन खरीदने चले जाओ तो अलग-अलग ब्रांड्स के डिफरेंट डिफरेंट वेरिएंट्स और फ्रेग्रेंसेस के सोप मिलेंगे। वैसे ही अगर आप डिओड्रेंट खरीदने जाओ तो अलग-अलग ब्रांड्स के डिफरेंट डिफरेंट फ्रेग्रेंसेस के डिओड्रेंट की पूरी ऐसे लाइन लगी होगी, राइट। तो different varieties, brands, price range available करके वो कोशिश करते हैं कि कस्टमर्स अपनी नीड्स और वांट्स को एक जगह पे एक साथ यहाँ पे पूरा कर सके। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, तो नए प्रोडक्ट रिलेटेड इंफॉर्मेशन देना, राइट। काफ़ी बार ऐसे हुआ होगा कि आप कोई रिटेल शॉप पे गए होंगे, जैसे बिग बाजार, डी मार्ट, कहीं पे भी गए, तो एक व्यक्ति ऐसे आ जाता है, सर ये ट्राई करोगे क्या, ठीक है। अभी जैसे रिसेंटली हम लोग ऐसे स्टोर में गए थे तो एक लेडी आई थी ऐसे बढ़िया सा ऐसे ना डब्बा अब्बा लेके, मैडम चीज़ नगेट्स आप ट्राई करोगे तो। अभी चीज़ सुन के किसका कंट्रोल होता है, ठीक है। तो मैंने बोला अरे वाह क्यों नहीं भाई, दो दे दो, दो खा लेंगे हम तो यार, ठीक है। बट एनीवेज मिला एक ही, क्या ही तो करे, बट हाँ एक तो मिला। तो हमने ऐसे ये ट्राई किया, ठीक है, ट्राई किया तो बहुत बढ़िया लगा। तो हमने बोला है तो बहुत बढ़िया, बट यार बनाया नहीं जाता हमसे, ठीक है। तो उन्होंने बोला मैडम वही तो सोल्यूशन लेकर आए, आपको बनाना ही नहीं है, बस आपको तेल में डाल के उसको तलना है। मैंने बोला वाह भाई दे दो दो पैकेट, ठीक है। तो बेटा देखिए बेसिकली कहने का मतलब क्या है कि मार्केट में जब भी न्यू प्रोडक्ट लॉन्च होता है, एक तो तरीका होता है कि आपको एडवर्टीजमेंट्स के थ्रू ये प्रोडक्ट के बारे में पता चल जाता है, बट ये प्रोडक्ट रिलेटेड अगर कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, कुछ ऑफर्स रन हो रहे हैं, कुछ उसके यूसेज रिलेटेड डिटेल्स चाहिए, तो रिटेलर्स जनरली ये आपको प्रोवाइड करते हैं, जिससे आप better choices in terms of product कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज बेटा यहाँ पे क्या है, तो demonstration and after sale services, ये दो डिफरेंट कंसेप्ट है। जनरली डेमॉन्स्ट्रेशन का मतलब क्या होता है, तो प्रोडक्ट को डिस्प्ले पे लगाना, ठीक है। तो जनरली जो नए प्रोडक्ट्स आते हैं या अगर कोई ऑफर्स रन कर रहे होते हैं उन प्रोडक्ट्स पे, तो आगे डिस्प्ले पे वो ऑफर्स प्रोडक्ट्स ऐसे बड़े बड़े अक्षरों में यहाँ पे लिख के रखते हैं। जैसे अभी अभी क्रिसमस गया, तो आप क्रिसमस में कोई भी बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर वगैरह पे गए रहोगे ना, तो आपको हर काउंटर पे वहाँ पे प्लम केक ही प्लम केक दिखा होगा। तो इसी को बेटा कहते हैं डेमॉन्स्ट्रेशन या तो डिस्प्ले करना, ठीक है। उसके अलावा अगर आप क्लोथिंग स्टोर पे जाओगे तो ऐसे मैनिक्विन को ड्रेस पहनाया हुआ होता है, वो देख के तो हमें लगता है कि हम भी ऐसे खूबसूरत दिखेंगे, ठीक है। जनरली दैट इज डेमॉन्स्ट्रेशन. उसके अलावा आफ्टर सेल सर्विसेज देना जो जनरली अप्लाई होता है ड्यूरेबल्स पे, जैसे टीवी है, वॉशिंग मशीन है, रेफ्रिजरेटर है, एयर कंडीशनर्स है। आप इन चीज़ों को जब परचेस करते हो तो बेटा ये चीज़ें आप काफ़ी लंबे समय तक यूज़ करने वाले हो, दो पाँच दस साल के लिए। तो ऐसे केस में वो ख़राब हो गया, कोई दिक्कत आई, तो इसको लेकर, या जब आपने खरीदा तो इंस्टॉलेशन को लेकर यहाँ पे वो आपको आफ्टर सेल सर्विसेज भी देते हैं, राइट right? उसके अलावा कंज्यूमर्स को फ्री होम डिलीवरी देना। अब जैसे आप यहाँ पे आपके यहाँ पे किराने वगैरह की दुकान है, ठीक है, तो हम जाते हैं उनको लिस्ट लिखा के आते हैं। अभी तो जाना भी नहीं पड़ता, व्हाट्सएप पे हम टाइप करके भेज देते हैं, ये दे देना, ये दे देना, ये दे देना, ये दे देना, बस काम खत्म, ठीक है। वो आएगा आपके घर पे डिलीवरी देगा, पेमेंट भी भाई स्कैन एंड पे हो जाता है। मतलब डिजिटल इंडिया बना है तो फ़ायदे तो बहुत है देखा जाए तो, बट एक तरीके से भाई बहुत अच्छी चीज़ है। ये जो रिटेलर्स होते हैं काफ़ी बार ये डिलीवरी फ्री ऑफ कॉस्ट भी देते हैं, तो भाई घर बैठे सामान मंगा भी लेते हो, आ भी जाता है, सब घर बैठे हो जाता है। वाह भाई वाह, तभी हमारी ये हालत हो रही है, ठीक है। वैसे घर बैठते हैं और बाद में सुबह उठ के जिम जाते हैं, क्या ही तो करे। चलिए ठीक है, एनीवेज नेक्स्ट में जाते हैं, that is convenience in buying. अब देखिए कन्वीनियंस इन बाइंग की अगर बात करें तो मुझे अगर मान के चलो मिल्क खरीदना है, या मुझे अगर ब्रेड खरीदना है, या मुझे अगर एग्स खरीदना है, तो मुझे दस किलोमीटर दूर जाना पड़ता है क्या? जनरली ये रिटेल स्टोर्स हमारे रेसिडेंशियल एरिया में घर के आजू बाजू ही होता है। तो ऐसे केस में भाई कोई भी चीज़ चाहिए तो फटाफट नीचे गए और लेकर आए। जैसे मेहमान आ गए तो मम्मी सबसे पहले बोलती है बेटा दूध लेकर आना चाय के लिए, फिर हम भाग भाग के नीचे जाते हैं और पाँच मिनट में दूध लेकर आते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो इतने ईजिली नियर बाय लोकेशंस में अवेलेबल होते हैं हमारे रिटेलर्स। उसके अलावा काफ़ी रिटेलर्स आपको क्रेडिट फैसिलिटी भी देते हैं। ये याद रखना, अगर आप पुराने नोन कस्टमर हो तो नई दुकान में जाओगे बोलोगे भैया कल दे दूंगा पैसे, वो बोलेगा भाई तू प्रोडक्ट भी रख के जाओ, ठीक है। बट हाँ, अपने पुराने और रेगुलर कस्टमर्स को काफ़ी रिटेलर क्रेडिट फैसिलिटी देते हैं। जैसे किराने के दुकान में आप चीज़ें खरीदते जाते हो, वो आपका क्रेडिट नोट बनाते जाते हैं, बिल में नोट डाउन करते हैं, मंथ एंड में आप पे करते हो। वैसे काफ़ी दूध की डेयरी होती है जहाँ पे आप एवरीडे एक फिक्स अमाउंट ऑफ मिल्क लेते हो, मंथ एंड में बिल बनता है और आप पे करते हो, तो एक तरीके से क्रेडिट फैसिलिटी आपके लिए बन जाती है, राइट। उसके अलावा अगर होलसेलर्स और मैन्युफैक्चरर्स की बात करें तो इनको रिटेलर क्या सर्विसेज देते हैं। तो अगर यहाँ पे रिटेलर्स की बात करें, सबसे पहली चीज़ वो होलसेलर और मैन्युफैक्चरर को मदद करते हैं कि उनके गुड्स को वो फाइनल कंज्यूमर तक यहाँ पे पहुँचा सके, राइट राइट। जैसे मैंने कहा कि काफ़ी बच्चे डाउट पूछते हैं कि मैम क्यों ना मैन्युफैक्चरर होलसेलर खुद अपने प्रोडक्ट्स कंज्यूमर्स तक पहुंचा दे। देखो बेटा, इसमें सबसे बड़ी दिक्कत ही यही होती है कि यहाँ पे ये कंज्यूमर्स है ना बहुत स्कैटर्ड है, गांव के कोने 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 तक यहाँ पे Parle G biscuit, Coca Cola, Amul butter मिलता है, बट गाँव के कोने कोने में ये बनता तो नहीं है। तो ऐसे केस में इतनी सारी फैक्ट्रीज और सप्लाई चेन लगाना मुश्किल है। तो हम क्या करते हैं, ये रिटेलर्स होलसेलर्स के द्वारा मदद करते हैं डिफरेंट कंज्यूमर्स छोटे से छोटे मार्केट में अपने प्रोडक्ट्स खरीद सके, उसके लिए रिटेलर्स वहां तक ये प्रोडक्ट्स को लेकर जाता है। उसके अलावा पर्सनल सेलिंग, बेटा पर्सनल सेलिंग की अगर बात करूँ तो होलसेलर रिटेलर, रिटेलर को अपने प्रोडक्ट्स बेच देता है, ठीक है। कस्टमर आएगा, उनको प्रोडक्ट दिखाओ, उनको कन्विंस करो, एक्सप्लेन करो, बार्गेनिंग करो, ये कोई करता है क्या? कौन करता है? रिटेलर। तो यहाँ पे मेन रिटेलर का काम होता है कस्टमर्स के साथ डील करके, बात करके, कन्विंस करके ये प्रोडक्ट्स को यहाँ पे सेल करना, राइट। उसके अलावा लार्ज स्केल प्रोडक्शन एनेबल करना। देखो बेटा, यहाँ पे रिटेलर कंज्यूमर्स को संभालता है, कस्टमर्स को कन्विंस करता है, कस्टमर्स को प्रोडक्ट बेचता है, ये जिम्मेदारी रिटेलर लेता है। रिटेलर ये जिम्मेदारी लेता है करके आप अपने प्रोडक्ट्स को बेच पा रहे हो। प्रोडक्ट्स बिक रहे हैं तभी तो बन रहे हैं, राइट। अगर प्रोडक्ट्स बिके ही नहीं, अगर रिटेलर्स कस्टमर्स को कन्विंस ही ना कर पाए तो आप बनाओगे क्या? नहीं, नहीं, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज बेटा यहाँ पे क्या है, तो हेल्पफुल इन प्रमोशन। अब प्रमोशंस की अगर बात करूँ तो देखिए बेटा, कंज्यूमर्स को आपके नए नए प्रोडक्ट्स प्रमोट करना। जैसे हम काफ़ी बार जाते हैं ना तो हमको पूछता है मैडम ये नए बिस्किट आए है चीज़ फ्लेवर, आपने ट्राई किए क्या? नहीं नहीं अंकल एक दे दो, है ना, हम ये करते हैं। तो देखिए जनरली क्या होता है आपको पता है, ये जो रिटेलर्स होते हैं ये न्यू प्रोडक्ट्स मार्केट में प्रमोट करते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको पता है, हमें होलसेलर और मैन्युफैक्चरर पता नहीं होता है। भले मुझे पता है कि प्रोडक्ट कोका कोला का है या ब्रिटानिया का है, बट किसने बनाया, कौन है, क्या है, वो व्यक्ति से हमारा कोई रिलेशन नाता नहीं होता है। रिटेलर से हम रेगुलरली मिलते हैं, स्टोर में जाते हैं, तो एक तरीके से एक बॉन्डिंग रिलेशन हो जाती है। प्लस ये रिटेलर हमको क्रेडिट फैसिलिटी देना, होम सर्विसेज देना, ये सारी चीज़ें देता है, तो एक तरीके से हमारा ट्रस्ट भी बिल्डअप हो जाता है। तो रिटेलर अगर कहता है ना कि अरे यार ये मस्त प्रोडक्ट आया या नया आया है या बहुत अच्छा है, तो हम ले भी लेते हैं, ले भी लेते हैं। तो ये सब कौन कन्विंस कर पाता है? रिटेलर तो कन्विंस कर पाता है, ठीक है। उसके बाद बेटा नेक्स्ट चीज यहाँ पे क्या है, तो collecting market information. Again consumers को प्रोडक्ट पसंद आया नहीं आया, अच्छा था, क्या कमी थी, ये इंफॉर्मेशन कंज्यूमर किसको बताएगा? रिटेलर को। रिटेलर के थ्रू मैन्युफैक्चरर के पास जाएगा, सॉरी होलसेलर के पास जाएगा, होलसेलर मैन्युफैक्चरर को बताएगा, तभी तो प्रोडक्ट रिलेटेड चेंजेस अगर लाने की जरूरत है तो आप इसको मार्केट में लेके आ पाओगे, ठीक है। चलिए अब हम जाते हैं थोड़ा सा रिटेलर टॉपिक पे। अब भले इस चैप्टर में होलसेलर रिटेलर दोनों था, बट मेन एम्फेसिस यहाँ पे रिटेलर्स के ऊपर है, ठीक है। तो यहाँ पे हम classification and types of retailers यहाँ पे पढ़ेंगे। क्लासिफिकेशन ऑफ रिटेलर्स की बात करें तो मैं कहती हूँ कि भाई रिटेलर्स बहुत सारे टाइप के हैं, कुछ यहाँ पे आइटिनरेंट है, कुछ फिक्स शॉप है, कुछ छोटे हैं, कुछ बड़े हैं। तो कौन से बेसिस पे आप ये कैटेगरीज बना रहे हो, ठीक है। तो सबसे पहले हम रिटेलर्स को डिवाइड करते हैं कि वो जो Business कर रहे हैं कौन से स्केल पे यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है। तो एक छोटी सी छोटी दूध की डेयरी या पेपर वाला या बेकरी, ये भी एक रिटेलर है। बड़ी सी बड़ी दुकानें जैसे लाइफस्टाइल है या शॉप स्टॉप है या डी मार्ट है या बिग बाजार है, ये भी रिटेलर है। तो रिटेलर बहुत small स्केल पे भी होता है, बहुत लार्ज स्केल भी होता है। तो small रिटेलर्स भी होते हैं, लार्ज रिटेलर्स भी होते हैं, इनको कहते हैं on the basis of size. उसके अलावा ये रिटेलर्स के पास कितने डिफरेंट वैरायटीज ऑफ प्रोडक्ट्स यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। तो कोई भी दुकान में ऊपर ऐसे लिखा होगा ना जनरल स्टोर्स, तो उनके पास सारी चीज़ें जनरली अवेलेबल होती है। आप जनरल स्टोर में जाओगे तो chocolate, ice cream, cold drink, chips, biscuit, bread, किराना, ठीक है, उसके अलावा साबुन, टॉयलेटरीज, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल होती है, राइट। तो जनरल स्टोर्स और डिपार्टमेंटल स्टोर्स में वाइड रेंज होता है, बट ऐसे भी कुछ शॉप्स होते हैं जो यहाँ पे सिंगल लाइन ऑफ प्रोडक्ट में डील करते हैं। जैसे अगर आप बाटा की दुकान में जाओगे तो जूतों के अलावा आपको जनरली कुछ नहीं मिलेगा या बहुत ही फ्यू कैटेगरीज मिलेगी, हर चीज़ नहीं मिलेगी, ठीक है। तो कुछ रिटेलर्स ऐसे होते हैं जो बहुत सारे डिफरेंट प्रोडक्ट्स और उनमें वैरायटीज रखते हैं, कुछ रिटेलर्स होते हैं जो एक प्रोडक्ट में स्पेशलाइज करते हैं, उसी में वैरायटीज रखते हैं, ठीक है। उसके अलावा बेटा नेक्स्ट है यहाँ पे प्राइसिंग। प्राइसिंग की अगर बात करूँ तो एक कैटेगरी ऑफ रिटेलर्स होता है जिनकी प्राइसिंग फिक्स होती है। अब जैसे हम डीमार्ट में जाते हैं, मान के चलो वहाँ पे बोला है सोडा का बॉटल तीस रुपया, तो हमने बोलता है भाई सत्ताईस ले लेना, चलना दस टका तो कम कर ना।
फिक्स होता है, चुपचाप बिलिंग में हम खड़े रहते हैं, वो बिल बनाता है, हम पैसे पे करते हैं, निकलते हैं। बट यहाँ पे हम सब्जी खरीदने जाएंगे या नारियल पानी खरीदने जाएंगे तो सब्जी वो बोलेगा कि बीस रुपये की ढाई सौ ग्राम, ठीक है, तो हम कहेंगे तीस रुपए की आधी किलो दे दे भाई, पाँच सौ ग्राम दे दे। तो यहाँ पे बार्गेनिंग करते हैं। तो कुछ प्लेसेस होते हैं जहाँ पे हम फिक्स प्राइस देते हैं, तो कुछ जगह पे हम बार-, बार्गेनिंग करते हैं। कुछ रिटेलर्स की लो प्रॉफिट मार्जिन्स होती है तो कुछ की बहुत हाई प्रॉफिट मार्जिन्स होती है। जनरली जो बड़े रिटेलर्स होते हैं बेटा उनकी हाई प्रॉफिट मार्जिन्स होती है, जिनसे हम जनरली बार्गेन ही नहीं करते या कर नहीं पाते। और जनरली बेचारे छोटे-छोटे रिटेलर्स होते हैं, वैसे भी इनकी प्रॉफिट मार्जिन कम होती है, उसमें भी बार्गेनिंग करके हम और कर, कर देते हैं, ठीक है। आयरनी ऑफ लाइफ, क्या ही तो करे। चलिए एनीवेज नेक्स्ट है आपका बेटा यहाँ पे सर्विस लेवल। अब सर्विस लेवल की अगर बात करें तो कुछ रिटेल स्टोर्स होते हैं जो आपको एडिशनल सर्विसेज देते हैं। जैसे अगर आप क्रोमा चले गए, विजय सेल्स चले गए, तो ऐसे केस में आपको वो होम डिलीवरी देना, फ्री इंस्टॉलेशन देना, आफ्टर सेल सर्विसेज देना, ये सर्विसेज वो आपको यहाँ पे देते हैं। कुछ रिटेलर्स के पास ऐसी सर्विसेज नहीं होती, आपको उनके पास सेल्फ सर्विस ही लेनी होती है। जैसे हम मैकडोनल्ड्स चले गए, ठीक है, तो खुद जाना है, ऑर्डर देना है, बिल लेना है, ऑर्डर बन गया तो खुद जाके कलेक्ट करना है, सेल्फ सर्विस, खुद अपना काम करो इन शॉर्ट, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज बेटा यहाँ पे क्या है, तो ओनरशिप कैसी है। ओनरशिप की बात करूँ तो कुछ रिटेलर सोल प्रोप्राइटर के तौर पे होते हैं, जैसे हमारे घर के आजू बाजू किराने की दुकान है, सोल प्रोप्राइटर्स हो सकता है। कुछ रिटेल जहाँ पे आप थोड़ा सा लार्ज स्केल पे Business कर रहे हो, वहाँ पे डिफरेंट पार्टनर्स भी हो सकते हैं जो ये रिटेल Business में डील कर रहे हैं, ठीक है। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ ओनरशिप्स हो सकती है जो ये रिटेल Business को या रिटेल चेन को यहाँ पे रन करते हैं। और यही रिटेलर्स की अगर बात करूँ तो इसको दो डिफरेंट मेन टाइप्स में यहाँ पे डिवाइड किया जा सकता है। एक होते हैं आइटिनरेंट रिटेलर्स और दूसरे होते हैं यहाँ पे फिक्स शॉप रिटेलर्स। देखो बेटा, आइटिनरेंट रिटेलर्स वो लोग होते हैं जिनकी कोई फिक्स दुकान, कोई फिक्स जगह नहीं होती है। जैसे आप अगर सब्जी मंडी में चले जाओगे तो सारे जो सब्जी वाले होते हैं हर दिन हर टाइम एक ही दुकान लगा के नहीं बैठते। ये मंडी जो होती है उसमें जो सब्जी वाले होते हैं एक टेम्पररी ऐसे हाथ गाड़ी जैसे है, कार्ट है, ठीक है, उसके ऊपर सब्जी लगाकर बैठे हैं। अब सुबह एक जगह होंगे, शाम को दूसरी जगह, रात को तीसरी जगह हो सकता है। कुछ रिटेलर्स होते हैं जो अलग-अलग घर-घर जाके बेचता है, जैसे वो पॉम पॉम इडली वाला ऐसे सर पे इडली लेके पी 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 करके अलग-अलग जगह घूमते रहता है, ठीक है। या कुल्फी वाला ऐसे सर पे टोकरी लेके उसमें बहुत सारी कुल्फी होती है, टिंग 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 अलग-अलग लोकेशन में, उनकी कोई फिक्स दुकान नहीं होती है। इनको कहते हैं आइटिनरेंट रिटेलर्स। और बाकी जो रिटेलर्स होते हैं फिक्स शॉप होते हैं, जैसे डीमार्ट की फिक्स जगह है, वो घर घर अलग अलग जगह नहीं जाता भाई, उसकी एक फिक्स जगह है, वहां पे जाके सामान खरीदना है, वो घर घर नहीं जाता। तो इनको कहते हैं फिक्स शॉप रिटेलर्स। सबसे पहले हम different types of itinerant retailers को पढ़ेंगे। जैसे मैं आइटिनरेंट रिटेलर्स आपको ऑलरेडी समझा चुकी हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आइटिनरेंट रिटेलर्स के बारे में ये होती है कि इनकी कोई भी फिक्स शॉप नहीं होती, वो एक जगह से दूसरे जगह, दूसरे जगह से तीसरे जगह अपने कस्टमर्स की खोज में या तलाश में यहाँ पे घूमते रहते हैं, ठीक है। इनको इसलिए मोबाइल वेंडर्स भी कहते हैं। बेटा मोबाइल या मोबिलिटी की मतलब ही यही होता है, एक जगह से दूसरे, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, यहाँ पे जाते रहना, ठीक है। साथ ही साथ आइटिनरेंट रिटेलर्स की अगर बात करें तो भाई वो छोटे से छोटी डेली यूज चीपर आइटम्स में डील करते हैं। भाई तुम घर घर जाके आईफोन और डायमंड का नेकलेस नहीं बेच सकते, ठीक है, पॉसिबल नहीं है भाई। ब्रांडेड लिवाइस की जीन्स <laughs> ठीक है। तो ऐसे केस में भाई छोटी से छोटी जो सस्ती सस्ती डेली यूज़ की आइटम्स होती है, जैसे कोई बेकरी वाला कोई कुल्फ़ी लेकर घूमता है, कोई साबुन लेकर घूमता है, कोई न्यूज़पेपर्स मैगजीन्स लेकर घूमता है, कोई अगरबत्ती लेकर घूमता है, ये चीज़ें बिक सकती है। महंगी ब्रांडेड ये चीज़ें भाई <laughs> तुम लेकर नहीं घूम सकते, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं, different types of itinerant retailers को यहाँ पे पढ़ते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बट ईजी है, so in a way important and scoring बन जाता है, तो क्वेश्चन करके एग्जाम में जाना, ठीक है। सबसे पहली चीज हम यहाँ पे एग्जाम्पल लेते हैं ऑफ हॉकर्स एंड पेडलर्स। देखो हॉकर्स एंड पेडलर्स जनरली कौन होते हैं, ठीक है। एक यहाँ पे हॉकर्स की कैटेगरी है, एक पेडलर्स की। थोड़ा ध्यान से सुनना, आपको इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। अगर मैं हॉकर्स की बात करती हूँ, ठीक है, हॉकर्स वो लोग होते हैं जो ऐसे एक हाथ गाड़ी में सामान को लेकर घूमता है। जैसे सब्जी वाले होते हैं उनके हाथ गाड़ी होती है, नीचे ऐसे व्हील्स पहिए होते हैं, चक्के होते हैं, आप ऐसे हाथ गाड़ी में सामान लेके घूम रहे हो, सब्जी ले लो सब्जी, ठीक है। ये होते हैं आपके हॉकर्स। अब मुझे बोलोगे मैम सब्जी बेच रहे हैं, एक तो इतना बढ़िया एक्टिंग करके दिखा रही हूँ कि ज़िंदगी भर याद रह जाए, क्या ही तो करे लोग, ऐसे बदनामी कर देते हैं। चलो एनीवेज, इनको हम हॉकर्स कहते हैं, जो कोई एक पर्टिकुलर एनिमल या कार्ट पे अपने सामान को लेकर घूमते हैं, खुद के ऊपर नहीं। पेडलर्स में ये डिफ्रेंसिएशन आता है, पेडलर्स भी सामान लेके एक जगह से दूसरे जगह घूमते हैं, बट ये पेडलर्स खुद के ऊपर ये सामान को लेकर घूमते हैं, या तो खुद के बैग पे लेकर ऐसे घूमेंगे, पीछे से बड़ा सा बैग होगा जिसमें वो सामान लेकर घूमेंगे, सैंपल्स दिखाएंगे, या तो ऐसे सर पे टोकरी लेकर घूमेंगे एक जगह से दूसरे जगह। तो हॉकर्स सामान लेकर एक जगह से दूसरे जगह घूमते हैं, बट खुद के ऊपर नहीं, कोई हाथ गाड़ी या एनिमल के ऊपर। पेडलर्स जो होते हैं वो खुद के ऊपर सामान को लेकर एक जगह से दूसरे जगह घूमते हैं।
घूमते तो दोनों हैं, दोनों की कोई फिक्स दुकान नहीं है, ठीक है। इनके कुछ फीचर्स की अगर बात करें तो लाइक I said वो एक जगह से दूसरे जगह यहाँ पे घूमते रहते हैं, ट्रेनों में, बसों में, डिफरेंट लोकेशंस में, अलग-अलग कस्टमर्स की तलाश में। वो यहाँ पे बहुत सारी सस्ती चीपर आइटम्स जैसे खिलौने, fruits, vegetables, fishes, toys, bangles, ये चीज़ें यहाँ पे बेचते हैं। वो बिल्कुल भी यहाँ पे ब्रांडेड आइटम्स में डील नहीं करते, नॉन ब्रांडेड लोकल सस्ती सुंदर टिकाऊ आइटम्स में डील करते हैं, ठीक है। याद रखना यहाँ पे वो घर घर जाके भी कस्टमर्स को गुड सेल करते हैं और उनका कोई फिक्स प्राइस नहीं होता, जनरली ये बार्गेन कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि नॉन स्टैंडर्डाइज प्रोडक्ट्स है तो इनकी कोई एमआरपी या ऐसे कोई चीज़ यहाँ पे नहीं होती। इनको कहते हैं हॉकर्स या तो पेडलर्स। अगेन रिपीट करती हूँ, हॉकर्स हाथ गाड़ी में या एनिमल्स पे अपने सामान को लेकर घूमते हैं, जबकि पेडलर्स खुद के ऊपर ये सामान को लेकर घूमते हैं, ठीक है। उसके बाद बेटा नेक्स्ट चीज़ यहाँ पे आती है पीरियोडिक मार्केट ट्रेडर्स। जब मैं कहती हूँ पीरियोडिक, इसका मतलब होता है इनका एक फिक्स दिन और फिक्स समय होता है। टेक्निकली ये जो आप देखते हो ना कि जो वीकली मार्केट्स लगती है, जैसे सोमवार की बाजार, बुधवार की बाजार, तो हर सोमवार बाजार लगेगी, हर बुधवार बाजार लगेगी, बाकी छह दिन कुछ नहीं होगा, ठीक है। इन्हीं को कहते हैं पीरियोडिक मार्केट, जो एक पर्टिकुलर डे या पर्टिकुलर मंथ या पर्टिकुलर इवेंट या पर्टिकुलर फेस्टिवल पे ही मार्केट लगेगी, तभी सेलर्स आएंगे, तभी बायर्स आएंगे, बाकी दिन यहाँ पे कोई भी बाइंग या सेलिंग नहीं होता। इसी को बेटा यहाँ पे पीरियोडिक मार्केट कहा जाता है, ठीक है। इनका एक फिक्स डे होता है, फिक्स प्लेस होता है, उसी दिन उसी प्लेस पे वो आपको मिलेंगे, बाकी दिन नहीं मिलेंगे। लाइक I said again, ये यहाँ पे अपने गुड्स को वीकली मार्केट या तो एनुअल फेयर जो होते हैं, साल में एक बार जो मेला वगैरह लगता है, उसमें वो इसको सेल करते हैं, ठीक है। वो अपने गुड्स को टेम्परेरी स्ट्रक्चर पे डिस्प्ले करते हैं, जैसे से स्टूल होगा, टेबल होगा, उस पर डिस्प्ले करेंगे, मार्केट खत्म, चीज़ें उठा के घर ले जाएंगे, वापस एक हफ्ते बाद आएंगे, वापस उसको लेके ले जाएंगे। परमानेंट सेटअप नहीं होता है क्योंकि रोज तो चीज़ें बेचनी है नहीं, ठीक है। उसके अलावा नेक्स्ट चीज़ बेटा क्या होता है, जनरली, अ, जो इनके प्रोडक्ट्स होते हैं, अगेन यहाँ पे, अ, लो ग्रेड या तो non standardise cheap daily wear की चीज़ें यहाँ पे मिलती है। जैसे यहाँ पे बर्तन हो गए या खिलौने हो गए, बैंगल्स हो गए, एक्सेसरीज हो गई, अ, सस्ते कपड़े हो गए, जूते हो गए, ये चीज़ें आपको इनके पास आसानी से मिल जाएगी, ठीक है। वो साथ ही साथ अपने जो फेस्टिवल्स होते हैं उस पे भी आपको इनके शॉप्स मिलेंगे। बेस्ट ऑफ द एग्जाम्पल्स अगर तू तो दिवाली पे आपको ऐसे फटाकों की बहुत सारे दुकानें मिल जाएगी। जैसे दिवाली ख़त्म है दुकानें गायब, वैसे ही क्रिसमस पे, अ, जो ऐसे कैंडल्स होते हैं या क्रिसमस के जो डेकोरेटिव्स होते हैं, ठीक है, ये बेचने वाले बहुत सारे आपको स्टॉल्स और शॉप्स ऐसे चर्च के बाहर वगैरह मिल जाएगा, बाकी दिन गायब। तो ये लोग यहाँ पे फेस्टिवल्स पे भी टेम्पोररी सेटअप्स यहाँ पे करते हैं, ठीक है, फेस्टिवल के बाद गायब हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद बेटा नेक्स्ट यहाँ पे कौन आता है, तो नेक्स्ट यहाँ पे आता है आपके स्ट्रीट ट्रेडर्स। अभी स्ट्रीट ट्रेडर्स की बात करूँ तो यहाँ पे स्ट्रीट ट्रेडर्स का मेन पॉइंट ऑफ डिफरेंशिएशन क्या है, तो वो ऐसी जगह चुनते हैं या ऐसे रास्ते जहाँ पे बहुत सारे लोगों का आना जाना एक साथ होता है। जैसे रेलवे स्टेशंस होते हैं, बस स्टॉप्स होते हैं, कोई टूरिस्ट की जगह होती है, तो ऐसे प्लेसेस पे बहुत सारे लोग एवरीडे आन जान आन जान करते हैं, तो वो ऐसी जगह चुनते हो और ऐसी जगहों पे अपना टेम्पररी स्टॉल सेटअप यहाँ पे लगाते हैं। जैसे आप देखोगे तो बीचेस जो होती है, ठीक है, जहाँ पे बहुत सारे लोग यहाँ पे आना जाना करते हैं, वहाँ पे आपको ऐसे आइसक्रीम वाले, गोले वाले, वो बुढ़ी के बाल मिलता है ना, कॉटन कैंडी यार, ठीक है, वो बुढ़ी के बाल ही लोग समझता मैं क्या करूँ, तो वो मिलता है, तो वो अपना ऐसा उनका एक टेम्पररी गाड़ी होता है, वो उसको लेकर आएंगे, चीज़ें बेचेंगे, फिर घर चले जाएंगे, ठीक है। तो जनरली ऐसे प्लेसेस को वो चूज़ करते हैं। उनके इंपॉर्टेंट फीचर्स की बात करूँ, like I said public places, या तो आप कह सकते हो जो बिजी स्ट्रीट्स होती है जहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग आना जाना करते हैं, वो इनको चुनते हैं। वापस डेली आइटम्स जैसे हैंडकरचिप्स है, कैप्स है, कॉटन कैंडीज है, इसको वो यहाँ पे यूज़ करेंगे या सेल करेंगे, ठीक है। लो प्राइस कॉमन चीज़ें होती है, अगेन यहाँ पे कोई भी ब्रांडेड एक्सपेंसिव चीज़ें नहीं बिकती है भाई, बीच के बाहर तुम सोना तो नहीं बेच सकते, ठीक है। उसके अलावा जनरली इनकी दुकानें क्यों चलती है, क्योंकि क्या होता है ना, आने जाने वक्त, अब अब जैसे आपने देखा होगा कि काफ़ी ऐसे जो रेलवे स्टेशंस होते हैं, ठीक है, उसके बाहर आपको जो वो पिलोज होते हैं, मैगजीन्स होती है, ऐसी चीज़ें बहुत मिलती है, क्योंकि जाते जाते अरे भूल गए खरीद लिए, ठीक है। तो पिकअप आइटम्स यहाँ पे बहुत होती है कि भाई भूल लिया आपने, खरीद लिया, काम हो गया, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं टू द नेक्स्ट, जो कि है आपके चीप जैक्स, राइट। बट अब यहाँ पे मैं अगर चीप जैक्स की बात करूँ तो यहाँ पे बेटा अगर मैं ये चीप जैक्स की बात करती हूँ तो सबसे पहली और ज़रूरी चीज़ यहाँ पे क्या होता है कि वो जो अपने गुड्स है, ठीक है, वो हायर्ड या तो ऐसे टेंट्स जो होते हैं वो उसमें सेटअप करते हैं, ठीक है। तो एक तरीका होता है कि आप परमानेंट ऐसे पतरा वतरा ऊपर प्लास्टिक वगैरह लगा के बाम्बू वाम्बू जोड़ के आप एक टेम्पररी यहाँ पे दुकान बना दो। अब जनरली बच्चों को लगता है अरे वो दुकान तो वहीं पे है ना, तो फिक्स स्टोर हो गई। देखो एक ही जगह पे दुकान होने का मतलब फिक्स स्टोर नहीं होता है। फिक्स स्टोर वो होती है जहाँ पे एक लीगल ज़मीन है, आपने प्रॉपर यहाँ पे दुकान को कंस्ट्रक्ट करा है ईंटें सीमेंट वगैरह डाल के। बट अगर आप बाम्बू वाम्बू लगा के, प्लास्टिक लगा के, पतरा लगाकर दुकान का सेटअप करते हो तो वो फिक्स शॉप में नहीं आती। तो ये चीप जैक्स जो होते हैं जनरली ऐसा ही करते हैं, एक या तो वो टेम्पररी सेटअप लगा सकते हैं या तो ऑलरेडी जो दुकानें होती है, जैसे मान के चलो कोई डिपार्टमेंटल स्टोर है, उसके बाहर जगह है तो उसको उन्होंने ले लिया रेंट के तौर पे कि भाई हम महीने का इतना पैसा आपको दे देंगे और वहाँ पे अपना यहाँ पे स्टॉल या तो ठेला वो वहाँ पे आपने लगा दिया। तो इनको यहाँ पे क्या कहते हैं, तो इन्हीं को यहाँ पे चीप जैक्स कहा जाता है, ठीक है।
अब बेटा यहाँ पे ये चीप जैक्स के कुछ फीचर्स की बात करूँ तो सबसे पहली चीज़ हमेशा उनकी जो दुकानें होती है, यहाँ पे आप कह सकते हो कि छोटी से छोटी जो दुकानें होती है वो उसमें अपना सेटअप करते हैं। मतलब आपको यहाँ पे बड़ी बड़ी दुकानें, बिग स्टोर्स ऐसा आपको नहीं मिलेगा। अगेन वो ऑब्वियसली अपने रेसिडेंशियल एरियाज को ही चूज़ करते हैं जहाँ पे डेली लोग उनके यहाँ पे आके छोटी मोटी जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे खरीद सके। वो अलग अलग जगह से जगह घूमते हैं। देखिए जगह से जगह कब घूमते हैं, मतलब मान के चलो मैंने एक जगह पे अपना ऐसा टेम्पररी सेटअप लगाया, एक महीना दो महीना छः महीना हुआ, मुझे यहाँ पे ज़्यादा कस्टमर्स नहीं मिल रहे, अच्छा Business नहीं हो रहा, तो क्या करता है, टेम्पररी सेटअप है, फिक्स तो है नहीं, पतरा वतरा निकाला, बाम्बू वाम्बू खोला, दूसरे जगह पे चले गए कि भाई वहां पे मुझे कस्टमर्स मिल जाए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे क्या होती है कि जनरली वो लो प्राइस आइटम्स में ही यहाँ पे डील करता है। देखो बेटा कोई भी आइटिनरेंट जो रिटेलर्स है, because उनकी फिक्स शॉप फिक्स जगह नहीं होती है, वो कभी भी एक्सपेंसिव चीज़ें बेच ही नहीं पाते हैं, क्योंकि आप उनसे एक्सपेंसिव चीज़ें भरोसा करके खरीदोगे कैसे? आज आपने चीज़ खरीदी, मान के चलो खराब हो गई, डुप्लीकेट निकली, तो कैसे पकड़ोगे? तो इनकी एक्सपेंसिव चीज़ें बेचना चाहे तो भी नहीं बिकेगी। तो इसीलिए वो हमेशा low price non standardise daily use की आइटम्स ही यहाँ पे रखते हैं कि लोग भाई रिस्क लेके उसको आसानी से खरीद सके। लाइक I said वो एक जगह पे काफ़ी टेम्पररी समय के लिए रहते हैं। हाँ अगर Business चलता है तो ज़्यादा समय के लिए रुक भी सकते हैं, ऐसा नहीं है, बट जनरली टेम्पररी समय पे के लिए एक जगह पे रहते हैं, उनकी चीज़ें बिकती है, फिर उनको लगता है कि भाई कस्टमर्स नहीं मिल रहे तो दूसरी जगह पे यहाँ पे चले जाते हैं। बच्चे जनरली स्ट्रीट ट्रेडर्स और चीप जैक्स में कंफ्यूज हो जाते हैं। वापस रिपीट करती हूँ, मेन पॉइंट ऑफ डिफरेंशिएशन यही है। स्ट्रीट ट्रेडर्स उनको कहते हैं जो बिजी स्ट्रीट्स को चूज करके अपने सेटअप्स को करे, जैसे railway station, bus stops etcetera. Cheap jacks उनको कहते हैं जो रेसिडेंशियल एरिया को चूज करते हैं बट इनकी टेम्पररी दुकानें होती है, या तो जो परमानेंट दुकान है उसके बाहर वो टेम्पररी सेटअप करते हैं और अलग अलग जगह पे उसको शिफ्ट करते यहाँ पे रहते हैं। ठीक है, तो ये तो हो गए बेटा आपके different different types of itinerant retailers जिनकी कोई फिक्स जगह या फिक्स दुकानें नहीं होती है। बट कुछ रिटेलर्स तो ऐसे भी होते हैं जहाँ पे हम रेगुलरली जाते हैं जिनकी फिक्स शॉप्स होती है, जैसे कोई किराने की दुकान है, दूध की डेयरी है, डिपार्टमेंटल स्टोर जैसे बिग बाजार है, वी मार्ट है, डी मार्ट है एंड सो ऑन। तो इन्हीं को बेटा यहाँ पे क्या कहते हैं, फिक्स शॉप रिटेलर्स कहते हैं। ऐसे रिटेलर्स जिनकी यहाँ पे एक फिक्स दुकान फिक्स प्लेस पे होती है। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़, ये कभी भी कस्टमर की खोज में एक जगह से दूसरे जगह नहीं जाते, इनको कस्टमर्स के पास जाना नहीं पड़ता। बेसिकली कस्टमर्स अपनी नीड्स और वांट्स को पूरा करने के लिए, रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए इनके स्टोर्स पे खुद चलकर यहाँ पे आते हैं। ये अगर मैं फिक्स शॉप रिटेलर्स की बात करूँ तो एक फिक्स शॉप रिटेलर्स होते हैं जो छोटे स्केल पे छोटी छोटी दुकानें सेटअप करके काम करते हैं, दूसरे होते हैं जो बड़े स्केल पे, लार्ज स्केल पे बड़ी बड़ी शोरूम्स दुकानों को ओपन करके काम करते हैं। ठीक है, दोनों कैटेगरी को वन बाय वन पढ़ेंगे। शुरुआत करेंगे यहाँ पे हम small scale fix shop retailers. पहले ऐसे रिटेलर्स जो छोटे स्केल पे काम कर रहे हैं बट इनकी फिक्स जगह फिक्स दुकानें होती है। ठीक है, इनका मेन काम यहाँ पे होता है रेसिडेंशियल एरियाज में अपनी स्टोर्स को सेटअप करना, सो दैट रेसिडेंशियल एरिया में रहने वालों की जो डेली रिक्वायरमेंट है उसको वो पूरा कर सके। जैसे आपके घर के आजू बाजू किराने की दुकान होगी, मेडिकल स्टोर होगी, जनरल स्टोर होगा, दूध की दुकान होगी, ये सारे यहाँ पे small scale fix shop retails में आते हैं। ठीक है, और इसीलिए अगर हम different types of small scale fix shop retailers की बात करें तो उसमें सबसे पहले बेटा यहाँ पे कौन आता है, तो ऐसे लोग जो जनरल स्टोर्स ओपन करते हैं। जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि अगर हम जनरल स्टोर्स की बात करते हैं तो ऐसे स्टोर्स होते हैं जिनमें different different varieties and lines of product मिलता है। जैसे आपको ब्रेड मिलेगा, बटर मिलेगा, कोल्ड ड्रिंक मिलेगा, चिप्स मिलेगा, किराना मिलेगा, दूध मिलेगा, दही मिलेगा, पनीर मिलेगा, सारी चीज़ें यहाँ पे जनरली जो डेली यूज़ की चीज़ें होती है जनरली आपको यहाँ पे एक ही जगह पे मिल जाएगी। उनके पास डिफरेंट वैरायटीज़ भी होती है, जैसे कोल्ड ड्रिंक लोगे तो बहुत सारी वैरायटी होगी, बटर लोगे तो डिफरेंट ब्रांड्स का होगा। साथ ही साथ वो आपको कुछ सर्विसेज जैसे फ्री होम डिलीवरी देना, ठीक है, बहुत बार हम जाते हैं सामान लिख के आते हैं, वो आपको घर पे आके डिलीवर करते हैं। उसके अलावा क्रेडिट फैसिलिटी देना, उधारी पे सामान देना, बट याद रखना सिर्फ रेगुलर कस्टमर्स को, वरना भाई तुम सामान भी लोगे और गायब भी हो जाओगे। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ इनके बारे में क्या होती है कि जनरली उनको पर्सनल रिलेशनशिप अपने कस्टमर्स के साथ बनाना पड़ता है। अगेन रिपीट करती हूँ, वन ऑफ द रीजंस है कंपटीशन। ठीक है, रिटेल Business में कंपटीशन लार्ज है, जनरल स्टोर्स, मेडिकल स्टोर्स, दूध की डेयरी काफ़ी ज़्यादा आपको आजू बाजू मिलेगी। तो कस्टमर्स रिटेन करना है, चाहते हो कि कस्टमर्स आपके पास आए तो एक लॉयल्टी रिलेशनशिप उनके पास साथ आपको बनानी पड़ेगी। ठीक है, साथ ही साथ ही यहाँ पे जो पॉपुलर ब्रांड्स होते हैं इनको भी यहाँ पे स्टोर करते हैं। जैसे चिप्स में लेज है या तो कोल्ड ड्रिंक्स में कोको कोला है, तो कुछ पॉपुलर ब्रांड के प्रोडक्ट्स जो है वो भी यहाँ पे आपको मिल सकते हैं जिसकी डेली रिक्वायरमेंट होती है। जैसे कुछ स्टोर्स पे आपको कैडबरी की चॉकलेट्स मिल जाएगी, हर्शीज़ की चॉकलेट्स मिल जाएगी एंड सो ऑन। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट बेटा यहाँ पे कौन आता है, तो आता है स्पेशलिटी स्टोर्स। देखो जनरल स्टोर्स वो स्टोर है जहाँ पे आपको बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स और उनमें वैरायटीज मिलेगी। स्पेशलिटी स्टोर बेटा इसका एग्जैक्ट ऑपोजिट है, ऐसे स्टोर जहाँ पे आपको वैरायटी मिलेगी बट एक ही प्रोडक्ट में। जैसे कोई स्टोर है जो जूता बेच रहा है तो जूते में आपको वैरायटी मिलेगी, बस उस स्टोर पे सिर्फ जूते मिलेंगे। कोई स्टोर है जो यहाँ पे, अ, शूज़ के बदले वॉचेस बेच रहा है तो वहाँ पे आपको अलग-अलग ब्रांड की वैरायटीज, डिजाइन एंड वॉचेस मिलेगी, बट वॉचेस के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। तो इनको कहते हैं स्पेशलिटी स्टोर, जो वन लाइन ऑफ प्रोडक्ट, एक सिंगल कैटेगरी ऑफ प्रोडक्ट में डील करते हैं, भले उसमें फिर वैरायटीज मिले। जैसे कपड़ों की दुकान है तो सिर्फ कपड़े मिलेंगे, भले डिफरेंट डिजाइन फैशन के आपको मिलेंगे। दवाई की दुकान है तो डिफरेंट ब्रांड्स की मेडिसिन मिलेगी, बट सिर्फ मेडिसिन मिलेगी। ठीक है, उसके अलावा लाइक I said उनके पास वैरायटी होगी बट एक लाइन ऑफ प्रोडक्ट में, और साथ ही साथ वो यहाँ पे मार्केट प्लेसेस में सिचुएटेड होता है। ठीक है, जैसे हम कहते हैं ना कपड़ों की मार्केट है, वहाँ पे अलग-अलग दुकान होगी जिसमें कपड़े मिलेंगे। ठीक है, तो ये रेसिडेंशियल एरिया में हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। वो जो मार्केट प्लेस होती है जहाँ पे बहुत सारे लोग शॉपिंग वगैरह के लिए आते हैं, जनरली ये ऐसे एरियाज को प्रेफर करता है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, वो सर्विसेज जो देते हैं वो डिपेंड करता है store to store and customer to customer. कुछ स्टोर्स क्रेडिट फैसिलिटी दे सकते हैं, कुछ नहीं नहीं भी देते हैं। कुछ स्टोर्स यहाँ पे फ्री होम डिलीवरी दे सकता है, कुछ नहीं भी देते हैं। Store to store, product to product depend करता है। अब ज्वेलरी की दुकान है भाई, वो तो क्रेडिट फैसिलिटी नहीं दे सकता, ठीक है। तो यहाँ पे product to product, store to store ये डिपेंड करता है। ये जो है लोगों की एक पर्टिकुलर कैटेगरी नीड्स है, जैसे मुझे कपड़े खरीदना है तो ये एक पर्टिकुलर नीड को ये पूरा करते हैं by giving them a lot of variety and options, but एक चीज़ में ही वो डील करेंगे। ये उसको जनरल स्टोर से थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करता है, राइट। उसके बाद बेटा यहाँ पे आते हैं स्ट्रीट शॉप्स, राइट। जैसे मैंने यहाँ पे स्ट्रीट शॉप्स के बारे में आपको बताया, देखो एक तरीके से स्ट्रीट शॉप्स हमने आइटिनरेंट में भी पढ़ा था, ठीक है। सिमिलरली हम यहाँ पे small स्केल फिक्स्ड रिटेलर में भी पढ़ रहे हैं। डिफरेंस समझाती हूँ। आइटिनरेंट रिटेलर्स का टेम्पररी सेटअप होता है, तो ये भी आपको रेलवे, बस स्टॉप्स, हाईवेज पे मिलेगा, पर टेम्पररी ऐसे बाकड़े टाइप दुकान होगी, टेम्पररी सेटअप होगा। जबकि जो स्ट्रीट शॉप्स होती है वो भी यहाँ पे जो डिफरेंट एरियाज है जहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग होते हैं, जैसे जो मेन रोड्स है, हाईवेज है या कॉलोनीज है, इनमें आपको दिखेगी। फ़र्क इतना है कि ये यहाँ पे फिक्स दुकानें होती है, ठीक है, फिक्स सेटअप होता है। जैसे चाय की दुकान है, ठीक है, तो दुकान है, फिक्स दुकान है, राइट। ऐसे नहीं कि बाकड़ा है, ऐसे टेम्पररी सेटअप है, नो। ये डिफरेंशिएशन आता है between itinerant and small scale fixed retailer में। भले ये भी वही एरिया चूज करते हैं जहाँ पे बहुत सारे लोगों का आन जान रहता है। इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स या फीचर्स की बात करें तो सबसे पहले ये लिमिटेड स्पेसेस में होती है। इसका रीज़न भी बताती हूँ। जो मार्केट प्लेसेस होता है, जो स्ट्रीट शॉप्स होती है, ठीक है, वो बस, रेलवेज, हाईवेज इसको चूज करता है। अब ये एरिया जनरली ओवर क्राउडेड होते हैं, तो इनमें जो प्रॉपर्टीज भी होती है काफ़ी एक्सपेंसिव होती है, तो भाई बड़ी दुकान के लिए पहले उतने पैसे होने चाहिए, तो जनरली छोटी दुकान ही सेटअप कर पाते हैं। सेकेंड चीज़, वो अपने गुड्स को यहाँ पे टेबल्स या स्टैंड्स पे डिस्प्ले करते हैं। इनके ऐसे बड़े बड़े फर्नीचर्स भी नहीं होते क्योंकि उतनी जगह ही नहीं है। नेक्स्ट वो आइटम जैसे होजरी, होजरी क्या है, तो hosiery is a type of cloth, ठीक है। जैसे आप काफ़ी बार अगर टी शर्ट पहनते हो ना, तो आपको टी शर्ट का ऐसा जो मटेरियल होता है वो होइजरी होता है, एक टाइप ऑफ क्लॉथ है, जैसे सिल्क है, कॉटन है, वैसे ही होइजरी होता है। तो ऐसी चीज़ों में वो जनरली डील करते हैं। इनके पास भी आपको बहुत एक्सपेंसिव चीज़ें जनरली नहीं मिलेगी। आजकल वो इम्पोर्टेड चीज़ें जैसे घड़ी है या फिर गारमेंट्स है, टॉयज़ है, एक्सेसरीज है, कुछ इम्पोर्टेड चीज़ें में भी उन्होंने डील करना शुरू किया है। बैग्स, पर्सेस, इसमें भी डील करना शुरू करा है, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं फिर टू द नेक्स्ट, जो कि है आपका सेकेंड हैंड गुड शॉप। अब नाम में ही मतलब छुपा है सेकेंड हैंड, या तो आप इनको यूज प्रोडक्ट्स भी कहते हो, जो नया नहीं है, ऑलरेडी किसी ने यूज करा हुआ है, वो उसको यहाँ पे रीसेल करना है, तो इसको हम क्या कहते हैं, सेकेंड हैंड या तो यूज गुड्स कहते हैं। ये ऐसी दुकानें होती है जैसे सेकेंड हैंड या यूज गुड्स को सेल करती है, ठीक है। इनमें कुछ कॉमन चीज़ें या ज़्यादातर चीज़ें जो सेल होती है सेकेंड हैंड के तौर पर, उनमें आता है, जैसे यूटेंसिल्स है, बुक्स है, ठीक है, उसके अलावा कार्स है, बाइक्स है, ये चीज़ें सेकेंड हैंड काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे सेल होती है। जनरली जो नए आइटम्स होते हैं उससे ऑब्वियसली लो प्राइजेस पे मिलेगी। जैसे कोई किताब है, कोई नॉवल है, ठीक है, कोई स्टोरी बुक है, आपने एक बार पढ़ा, अब आप उसको पढ़ के बाय हार्ट तो नहीं करने वाले, पहले अपनी तो बुक कर लो, है ना, नहीं करने वाले, ठीक है। तो ऐसे केस में आपने एक बार पढ़ा, अब क्या करना है, तो हम जनरली ऐसे स्टोर्स में इसको दे देते हैं। मान के चलो सौ रुपये की खरीदी थी, वो हमें यहाँ पे साठ रुपये दे देंगे, उसको कितने में बेचेंगे, तो सत्तर या तो पिचहत्तर रुपये में बेचेंगे, ठीक है। तो नए बुक से सस्ता आपको ये ईजिली यहाँ पे मिल जाएगा। उसके अलावा ये जो गुड्स आते हैं सेकेंड हैंड गुड्स, उनके पास कहाँ से आता है, तो एक तो तरीका होता है कि आपने खरीदा, आपने जाके बेच दिया, ठीक है। उसके अलावा काफ़ी ऐसे ऑक्शंस होते हैं जहाँ पे बल्क ऐसे सेकेंड हैंड चीज़ों का बाइंग एंड सेलिंग होता है, वहाँ से भी वो उसको खरीद के आते हैं। जनरली उनके टारगेट कस्टमर्स कौन होते हैं, जो यहाँ पे ऐसे सस्ते सेकेंड हैंड गुड्स की तलाश में है। अब देखिए काफ़ी बुक्स में कहा गया है ऐसी टारगेट मार्केट होती है जो यहाँ पे नए गुड्स अफोर्ड नहीं कर पाता, बट कहीं ना कहीं I don't think ऐसा होता है। जैसे अगर आप नई नई गाड़ी सीख रहे हो तो ऐसे केस में बहुत लोग प्रेफर करते हैं कि मैं नई गाड़ी ना खरीदूँ, for a simple reason, not because मैं नहीं खरीद सकती, बट मुझे आता नहीं है, मैं सीख रही हूँ, तो चांसेस ऑफ गाड़ी ठोक दी, डैमेज कर दी बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे केस में लगता है कि भाई पुरानी गाड़ी खरीद के हाथ साफ कर ले, फिर नई गाड़ी ले लेंगे। बुक्स की भी बात करें तो एक बार पढ़ना है आपको तो उसके लिए नई बुक लेने की क्या ज़रूरत, तो पैसे बच जाते हैं। बट अफोर्डेबिलिटी की I don't think यहाँ पे बात आती है, ठीक है। एक चीज़ होती है कि भाई हम प्रेफर करते हैं कि यूज़ ले ले, क्योंकि नए लेने की ज़रूरत या उतना यूजेज नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ बेटा यहाँ पे क्या होती है, तो इसको हम कहते हैं सेकेंड शॉप। क्या कहते हैं इसको? सेकेंड शॉप। अब सबसे पहले सेकेंड हैंड गुड्स और सेकेंड शॉप में कंफ्यूज मत हो जाना। सेकेंड हैंड गुड्स शॉप में यहाँ पे यूज्ड प्रोडक्ट्स मिलता है जो ऑलरेडी किसी ने इस्तेमाल करा हुआ है। सेकेंड शॉप की अगर बात करें तो ऐसे प्रोडक्शन में कोई ना कोई डिफेक्ट है, ठीक है। जैसे कपड़ा बनता है तो मान के चले कपड़े में प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई या उसमें थोड़ा सा धागा का कलर चेंज हो गया, तो इनको कहते हैं डिफेक्टिव प्रोडक्ट्स, जो स्टैंडर्ड प्रोडक्ट्स के मुताबिक नहीं बना है, इनको किसी ने यूज नहीं किया है, ब्रांड न्यू है, नए का नया है, बट कुछ ना कुछ डिफेक्ट होने के कारण इसको मार्केट प्राइस पे नहीं बेचा जाता, तो इनको ऐसे स्टोर्स में यहाँ पे बेचा जाता है। जनरली इन पे कोई ना कोई छोटे से छोटा, बारीक से बारीक डिफेक्ट होता है, ठीक है। याद रखिएगा ये मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट्स की प्रोडक्ट्स में ही डील करता है। जनरली इनमें जो प्रोडक्ट्स होते हैं माइनर्स होते हैं, मतलब नेग्लिजिबल, ना के बराबर होते हैं, बट फिर भी काफ़ी सस्ते प्राइस पे ये आपको मिल जाते हैं, काफ़ी सस्ता price compare to new product, ठीक है। काफ़ी मैन्युफैक्चरर्स खुद के ऐसे शॉप खोल देते हैं जहाँ पे वो ऐसे एक आधा पीस बचा है या सैम्पल पीस है या डिफेक्टिव प्रोडक्ट है, उसको हाईली डिस्काउंटेड प्राइस पे खुद सेल करते हैं। कुछ मैन्युफैक्चरर्स इसे किसी को दे देते हैं, वो इसको अलग अलग एग्जीबिशंस या सेटअप्स करके इनको यहाँ पे सेल करते हैं। बड़े से बड़े ब्रांड्स के भी इसमें आपको प्रोडक्ट्स काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल सकते हैं because of छोटा मोटा डिफेक्ट जो शायद काफ़ी बार दिखता भी नहीं है।
ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आता है कि चलो ये तो हो गए small स्केल रिटेलर्स जो छोटे लेवल पे यहाँ पे business कर रहे हैं, बट उन रिटेलर्स का क्या जो यहाँ पे बड़े-बड़े स्टोर्स और शोरूम्स खोल के business कर रहे हैं, तो उनको बेटा हम यहाँ पे कहते हैं लार्ज स्केल रिटेलर्स। याद रखना ये यहाँ पे huge variety of goods, huge quantity and huge scale and investment पे यहाँ पे काम करते हैं, ठीक है। तो बड़े-बड़े लेवल पे काम करना है तो भाई पैसा भी ज़्यादा चाहिए। जनरली इनके बड़े शोरूम्स मॉल्स में वगैरह इनके बड़े से बड़े शोरूम्स होते हैं। सेंट्रल प्लेसेस या मॉल्स को वो चूज़ करते हैं जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा उनको क्राउड और कस्टमर्स मिल सके। उसके अलावा जो नंबर ऑफ कस्टमर्स होते हैं जो इनके शोरूम में आते हैं वो भी कंपेरेटिवली बहुत ज़्यादा होता है। जैसे शॉपर्स स्टॉप है, बिग बाज़ार है, डी मार्ट है, आप इनके एग्जाम्पल्स यहाँ पे आसानी से ले सकते हो। Types of large scale retailers की बात करें तो उसमें सबसे पहले आते हैं डिपार्टमेंटल स्टोर्स। ये डिपार्टमेंटल स्टोर्स मतलब क्या, जहाँ पे एक स्टोर को हम डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में डिवाइड करते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे बिग बाज़ार या लाइफस्टाइल या शॉपर्स स्टॉप जैसे दुकानों की बात करोगे तो बड़ी सी सबसे पहले दुकान होगी, ठीक है, काफ़ी बार दो फ्लोर्स की भी होती है, बट ऐसे बड़ी सी एक दुकान होती है। ये दुकान को वो डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैंने दुकान को अलग-अलग ऐसे डिपार्टमेंट में डिवाइड कर दिया। यहाँ से मेरा एंट्रेंस है, यहाँ पे बैगेज काउंटर है, ठीक है। यहाँ पे मैंने डिपार्टमेंट्स को मार्क कर दिया कि भाई ये क्लोथिंग डिपार्टमेंट है, यहाँ पे कपड़े मिलते हैं। ये जूतों का डिपार्टमेंट है, यहाँ पे आपको जूते मिलेंगे, यहाँ पे आपको परफ्यूम्स मिलेंगे, परफ्यूम्स एंड कॉस्मेटिक्स लिख देती हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपको एक्सेसरीज मिलेगी और यहाँ पे आप कह सकते हो आपको मिलेगा लेटेस्ट से डेली यूज़ या तो होम प्रोडक्ट्स। तो मतलब यहाँ पे आपको अलग-अलग प्रोडक्ट्स को अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में आपको मिलता है। एक सेक्शन होता है जहाँ पे मेंस कपड़े मिलेंगे, एक सेक्शन होता है जहाँ पे विमेन क्लोथिंग मिलेगा, एक सेक्शन होता है जहाँ पे बच्चों के कपड़े मिलेंगे। तो ऐसे जो कैटेगरी और टाइप ऑफ स्टोर्स होते हैं ना, इनको हम क्या कहते हैं, इनको हम जनरली डिपार्टमेंटल स्टोर कहते हैं, जहाँ पे एक जगह पे बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे आसानी से मिल सकती है। हर एक डिपार्टमेंट का one line of product specialisation होगा। जैसे क्लोथिंग डिपार्टमेंट है तो वहाँ पे सिर्फ कपड़े मिलेंगे, बहुत सारे यहाँ पे फैशन और साइजेस और वैरायटीज में, ठीक है। इनके जो मैनेजर्स होते हैं, ये जो पूरा डिपार्टमेंट है, ये पूरे डिपार्टमेंट का एक मैनेजर होता है जिनको हम कहते हैं जनरल मैनेजर, जो पूरे डिपार्टमेंटल स्टोर का मैनेजर है। ये जनरल मैनेजर के अंडर डिपार्टमेंटल मैनेजर्स भी काम करते हैं। जैसे क्लोथिंग डिपार्टमेंट का एक मैनेजर होगा, शूज़ डिपार्टमेंट का एक मैनेजर होगा एंड सो ऑन। तो हर एक डिपार्टमेंटल मैनेजर अपने अपने डिपार्टमेंट को देखता है, उनके डिपार्टमेंट की जो भी रिक्वायरमेंट होती है उसका ऑर्डर हर एक मैनेजर अपने जनरल मैनेजर को देता है। जैसे शूज़ के डिपार्टमेंट का मैनेजर अपने डिपार्टमेंट की रिक्वायरमेंट जनरल मैनेजर को देगा and so on. General manager सारे डिपार्टमेंट्स के ऑर्डर इकट्ठा करके एक साथ कलेक्ट करके इसका यहाँ पे बल्क ऑर्डर भी देता है। ठीक है, डिपार्टमेंटल स्टोर्स के अगर कुछ फीचर्स पढ़ोगे तो ज़्यादा ही आपको आसानी से क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले फीचर यही होता है कि ये जो डिपार्टमेंटल स्टोर्स होते हैं they are generally large in size, बहुत बड़े बड़े यहाँ पे स्टोर सेटअप किए जाते हैं। जाहिर सी बात है इतने सारे डिपार्टमेंट्स बनाने हैं तो भाई जगह तो चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि इनके पास डिफरेंट कैटेगरीज ऑफ प्रोडक्ट और साथ ही साथ डिफरेंट वैरायटीज़ होती है। जैसे आप क्लोथिंग सेक्शन में चले जाओगे तो बहुत सारी उसमें वैरायटीज़ दिखेगी। ठीक है, जूतों के सेक्शन में जाओगे तो भी बहुत सारी वैरायटीज दिखेगी। तो डिफरेंट लाइंस ऑफ प्रोडक्ट और हर एक लाइन में बहुत सारी वैरायटी आपको देखने मिलती है। हर एक डिपार्टमेंटल स्टोर जो है डिपार्टमेंट वाइज डिवाइड किया जाता है, जैसे क्लोथिंग डिपार्टमेंट, जूतों का डिपार्टमेंट, बैग्स का डिपार्टमेंट, तो प्रोडक्ट वाइज इनके डिपार्टमेंट यहाँ पे बनाए जाते हैं, एज वाइज या जेंडर वाइज जनरली नहीं होता। उसके अलावा इनके जो परचेसेस होते हैं सेंट्रल परचेस होते हैं। जैसे मैंने कहा कि हर एक जो डिपार्टमेंट का मैनेजर है वो अपने अपने डिपार्टमेंट का ऑर्डर जनरल मैनेजर को दे देगा, जनरल मैनेजर सभी के ऑर्डर लेकर एक साथ इसको प्लेस करेंगे। वन ऑफ द रीजंस ये है कि भाई आप एक साथ जब ऑर्डर दोगे तो जाहिर सी बात है भाई थोड़ा सस्ता भी पड़ेगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ इनकी हमेशा जो लोकेशन होती है, प्राइम लोकेशंस वो चूज़ करते हैं, जैसे शॉपिंग मॉल्स है या कोई ऐसे सिटी सेंटर है, तो ऐसे लोकेशंस चूज़ करते हैं जहाँ पे बहुत सारे कस्टमर्स आ सके और साथ ही साथ इनके जो प्रोडक्ट्स होते हैं थोड़े से एक्सपेंसिव भी होते हैं, तो ऐसे लोकेशंस जहाँ पे ऐसे लोग आ सके जो अफोर्ड कर सके, ऐसे लोकेशंस को चूज़ किया जाता है। उसके अलावा ये डिपार्टमेंटल स्टोर आपको बहुत ज़्यादा सर्विसेज भी देता है, जैसे फ्री होम डिलीवरी देना। अब जैसे आप शॉपर्स स्टॉप लाइफस्टाइल चले जाओगे तो आपने मान के चलो कोई जीन्स ट्राई की, ठीक है, जीन्स बहुत बढ़िया है बट लेंथ में बड़ी है, तो ऐसे केस में लेंथ को ऑल्टर करवाना है, नीचे से जीन्स की जो लेंथ है उसकी छोटी करवानी है, तो वो भी आपको सर्विसेज फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है, राइट। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये जो डिपार्टमेंटल स्टोर्स होते हैं जनरली ये मिडल मैन एलिमिनेट करते हैं। ठीक है, तो जनरली डिस्ट्रीब्यूशन चैनल कैसे रहता है, manufacturer, manufacturer to wholesaler, wholesaler to retailer. But जो रिटेलर होता है, ये जो डिपार्टमेंटल स्टोर है वो बहुत बड़ा रिटेलर है। बड़ा रिटेलर है तो बल्क क्वांटिटी, लार्ज क्वांटिटी में परचेस कर सकता है और इसीलिए वो यहाँ पे होलसेलर को स्किप करके डायरेक्टली मैन्युफैक्चरर से प्रोडक्ट्स को खरीदता है, सो that सस्ते दामों पे उनको प्रोडक्ट्स मिल सके और साथ ही साथ उनको ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स मिल सके, वो यहाँ पे प्रोडक्ट बेच सके। इसके लिए वो यहाँ पे बड़ी बड़ी एडवर्टीजमेंट्स भी करता है, न्यूज़पेपर्स में एड्स देना, बैनर्स, ब्रोशर्स लगाना, ऐसे बड़ी बड़ी एडवर्टीजमेंट्स भी वो करते हैं सो that वो अपने सेल्स को ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे कर सके। ठीक है, उसके बाद जो सेकंड टाइप ऑफ यहाँ पे फिक्स शॉप रिटेल जो लार्ज स्केल पे काम करता है वो आता है आपका मल्टीपल शॉप या तो चेन स्टोर्स इनको कहा जाता है। बेसिकली ये ऐसे कैटेगरी ऑफ स्टोर्स होते हैं जिनकी ब्रांचेस डिफरेंट सिटीज़ और लोकेशंस में सेटअप होती है। ठीक है, मतलब मेरी एक जगह नहीं है जहाँ से मैं सेल कर रही हूँ, बहुत सारे सिटीज़ में मेरी ब्रांचेस अलग अलग लोकेशंस पे है जहाँ से मैं अपने प्रोडक्ट्स को बेच रही हूँ। इनको मल्टीपल शॉप्स यहाँ पे कहा जाता है। याद रखना ये जो शॉप्स है इनके इंटीरियर से लेके नेम प्लेट से लेके प्रोडक्ट से लेके सारी चीज़ें यहाँ पे आइडेंटिकल होती है। मतलब मान के चलो चेन्नई में एक दुकान है, दूसरी दुकान दिल्ली में है, तो दोनों दुकान लोकेशन अलग है बट इनके पास प्रोडक्ट्स ऑफर जनरली जो होगा जनरली सेम मिलेगा। ठीक है, इनके दो नाम क्यों है? क्योंकि भाई यूएसए में इनको जो है चेन स्टोर्स के नाम से जाना जाता है, जबकि मल्टीपल शॉप्स इनको यूरोप में कहा जाता है। तो चाहे आप चेन स्टोर्स कहो मल्टीपल शॉप्स कहो, इंडिया में जनरली चेन स्टोर्स कहा जाता है। ठीक है, एग्जाम्पल्स आप बाटा का ले सकते हो। जैसे आपने देखा है कि बाटा की जो दुकानें हैं बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पे है जहाँ पे बाटा के जूते मिलते हैं। उसके अलावा जस्ट इन टाइम करके है, ठीक है, जो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पे अपनी वॉचेस सेल करता है। तो जनरली चेन स्टोर्स क्या होता है, जिनके बहुत सारे different different branches different locations पे सेटअप होते हैं जहाँ से वो अपने प्रोडक्ट को सेल करते हैं। ठीक है, उसके बाद अगर हम चेन स्टोर के फीचर्स या कैरेक्टरिस्टिक्स पे आते हैं तो सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक्स क्या कहता है कि अगेन भाई ये लार्ज साइज पे काम करता है। देखिए बेटा सिंपल सी बात है, चेन स्टोर है, बहुत सारे ब्रांचेस है, तो बहुत सारे ब्रांचेस खोलने के लिए उतनी जगहों पे आपको स्टोर सेटअप करना, उसका ऑपरेटिंग कॉस्ट, बिजली, स्टाफ, लैंड कॉस्ट, खर्चा तो कितना है, तो इसके लिए जाहिर सी बात है कि भाई इसमें भी ज़्यादा पैसा, ह्यूज इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत यहाँ पे पड़ती है। उसके अलावा ये जो चेन स्टोर्स है जनरली ये एक लाइन ऑफ प्रोडक्ट में डील करते हैं, that is how they different from departmental stores. ठीक है, वरना बच्चा कहता है मैम डीमार्ट फिर डिपार्टमेंटल स्टोर क्यों है, वो भी तो अलग अलग जगह पे है ना। डीमार्ट में डिफरेंट लाइंस ऑफ प्रोडक्ट मिलता है, कपड़े भी मिलता है, किराना भी मिलता है, घर का होम डेकोर भी मिलता है, तो ये डिपार्टमेंट्स है। बट चेन स्टोर्स की अगर बात करूँ ना तो वो इतने सारे प्रोडक्ट्स नहीं बेचता है, एक लाइन ऑफ प्रोडक्ट में स्पेशलाइज करता है। जैसे बाटा है तो वो सिर्फ जूते बेचता है, जस्ट इन टाइम है तो वो सिर्फ वॉचेस बेचता है। तो जनरली वो वन लाइन ऑफ प्रोडक्ट में डील करता है। हाँ, बट उसमें आपको वैरायटी मिल सकती है। जैसे मैंने कहा बाटा में आपको जूते मिलते हैं, बट जूते में बहुत सारे different different varieties, sizes, genders मिलेंगे। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि भाई इनकी परचेसिंग सेंट्रलाइज होती है। जैसे मैंने कहा कि डिपार्टमेंटल स्टोर के जो जैसे हेड होते हैं, ठीक है, तो इन्होंने जनरल मैनेजर को अपना ऑर्डर दिया, जनरल मैनेजर ने चीज़ों को मंगाई। वैसे ही चेन स्टोर में क्या होता है, जैसे मैं एक एग्जांपल देती हूँ कि मान के चलिए हम एग्जाम्पल लेते हैं बाटा स्टोर्स का। ठीक है, तो बाटा की एक स्टोर है लेटर से दिल्ली में, दूसरी स्टोर है यहाँ पे लेटर से बैंगलोर में, और तीसरी स्टोर है लेटर से यहाँ पे गुजरात में, एक्सेट्रा। ठीक है, आप सिटीज़ के नाम ले लो, स्टेट के नाम ले लो, चाहे जो ले लो, मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ। तो ऐसे केस पे ये सारे स्टोर्स के जो टोटल ऑर्डर्स है।
वो एक साथ प्लेस किए जाएंगे। जैसे मैं कहती हूँ कि दिल्ली में ये पचास शूज़ चाहिए, बैंगलोर में ये चालीस शूज़ चाहिए, तो सब स्टोर के जो ऑर्डर है उसका ऑर्डर एक साथ प्लेस किया जाएगा। दो रीजंस, एक आइडेंटिकल प्रोडक्ट्स आएंगे, सारे प्रोडक्ट्स सारे स्टोर्स में भले अलग अलग जगह पे बिक रहे हैं बट सेम बिकेंगे, क्वालिटी सेम होगी। दूसरी चीज़, ज़्यादा ऑर्डर होगा तो ऑब्वियसली सस्ता पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ बेटा यहाँ पे क्या है, तो ये जो चेन स्टोर्स होते हैं जनरली इनकी सेल डिसेंट्रलाइज होती है। तो हर एक स्टोर की अपनी सेल्स टीम होती है जो यहाँ पे सेल्स करती है, जो यहाँ पे कस्टमर सर्विसिंग करती है, जो यहाँ पे कस्टमर्स को कन्विंस करती है। तो ऐसा नहीं है कि भाई एक ही जगह से सारी जगहों का सेल्स देखा जा रहा है, नो, सेल्स हर एक स्टोर में डिफरेंट होता है, सेल्स टीम उनकी डिफरेंट होती है, अलग-अलग तरीके से वो लोग सेल्स करने की कोशिश कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे क्या है, तो क्वालिटी। ये बेटा जैसे मैंने कहा कि उनकी स्टैंडर्डाइज क्वालिटी होती है, जनरली इवन अगर आप प्रोडक्ट देखोगे ना तो अलग-अलग जगह से भले आप खरीदते हो बट प्रोडक्ट आपको सिमिलर या सेम ही मिलेगा, क्योंकि एक साथ ही ऑर्डर गया और इनके पास सस्ते नॉन ब्रांडेड चीप चीज़ें नहीं मिलेगी, स्टैंडर्डाइज हाई क्वालिटी चीज़ें मिलेगी। और हाँ, इसीलिए जनरली थोड़ा सा आप कह सकते हो एक्सपेंसिव भी होता है, ठीक है। उसके अलावा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि अगेन बिकॉज ये यहाँ पे लार्ज बाइंग कर सकते हैं, इनको भी मिडिल मैन की कोई ज़रूरत नहीं है। देखो रिटेलर्स के पास एक middle man in the form of wholesaler क्यों होता है, क्योंकि मैन्युफैक्चरर छोटे क्वांटिटीज़ में बेचता नहीं है और छोटे रिटेलर्स लार्ज क्वांटिटीज़ में परचेस करना अफोर्ड नहीं कर पाते, बट लार्ज रिटेलर्स के पास यहाँ पे अफोर्डेबिलिटी होती है कि वो लार्ज क्वांटिटीज़ में परचेस कर सके, क्योंकि उतने पैसे भी है और उतनी जगह भी है, इसीलिए इनको होलसेलर के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, वो डायरेक्टली यहाँ पे बेटा मैन्युफैक्चरर से परचेस कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या आती है कि इनकी जो प्राइसेस होती है वो भी जनरली यूनिफॉर्म होती है। देखो बेटा इनके डिफरेंट सिटीज़ में यहाँ पे स्टोर्स है, लेट अस से एक स्टोर यहाँ पे मुंबई में है एंड दूसरा स्टोर यहाँ पे पुणे में है, ठीक है। इन दोनों स्टोर पे अगर मैं एक पर्टिकुलर शूज़ की बात करूँ तो अगर मुंबई में वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ के है तो पुणे में भी same shoes same model five hundred rupees का ही होगा। कहने का मतलब क्या है कि प्रोडक्ट अलग-अलग जगह पे बिकता है बट अलग-अलग जगह के मुताबिक प्राइस नहीं होता है, प्राइस हर जगह पे सेम प्रोडक्ट का सेम ही जनरली आपको यहाँ पे मिलेगा। उसके अलावा ये स्टोर्स यहाँ पे क्रेडिट में डील नहीं करते, वो यहाँ पे कैश डील्स ही करते हैं, ठीक है। तो आपको जाना है, चीज़ को खरीदना है और खरीदते वक्त आपको पेमेंट करना है, नेक्स्ट मंथ दे दूंगा, दो महीने बाद दे दूंगा, जनरली इन स्टोर्स में ये क्रेडिट सेल्स चलते नहीं है, ठीक है। उसके बाद बेटा नेक्स्ट टाइप ऑफ रिटेलिंग का नाम है मेल ऑर्डर रिटेलिंग। तो आपने काफ़ी बार ऐसे मूवीज़ में देखा होगा, स्पेशली अंग्रेज़ों की मूवीज़ या कार्टून्स में, ऐसे बड़े-बड़े घर होते हैं, घर के बाहर ऐसे रास्ता लॉन होता है और ऐसे रेड कलर का एक डिब्बा होता है। अपने घर के बाहर जैसे लेटर बॉक्स होता था वैसे रेड कलर का ऐसा डिब्बा होता है जिसको खोल के वो लोग अपने अपने मेल्स मतलब लेटर्स निकालते हैं। इनको कहते हैं मेल ऑर्डर रिटेलिंग। जनरली क्या होता है, यहाँ पे जो भी सेलर होता है उनके पास ऐसे जो पोटेंशियल बायर है, बेटा बायर और पोटेंशियल बायर में डिफरेंस क्या, तो बायर वो जिसने आपकी चीज़ को खरीदा, राइट। पोटेंशियल बायर वो जो शायद आपकी चीज़ में इंटरेस्टेड हो, शायद वो खरीदे, अभी तक खरीदा नहीं है। तो जनरली रिटेलर्स का टारगेट यही होता है कि भाई ये व्यक्ति शायद मेरी चीज़ खरीद लेगा, तो पहले इसको बेचने की, एडवर्टाइज करने की, कन्विंस करने की हम कोशिश करते हैं, ठीक है। तो ऐसे केस में ये जो मेल ऑर्डर रिटेलिंग होती है, इनके पास ऐसे पोटेंशियल बायर्स की एक लिस्ट होती है जिनको वो सर्कुलर्स, कैटलॉग्स, प्राइस लिस्ट वगैरह भेजते हैं, अपने प्रोडक्ट्स के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं, उनको यहाँ पे डिस्काउंट ऑफर्स के बारे में भेजते हैं कि कहीं ना कहीं तो कोई कन्विंस हो जाए और हमारा प्रोडक्ट ले ले, ठीक है। कस्टमर्स को अगर ऑर्डर भी प्लेस करना है, मान के चलो कोई कस्टमर कन्विंस हो गया, उसको प्रोडक्ट अच्छा लगा, प्राइसिंग भी सही है, तो ऑर्डर भी बेटा वाया पोस्ट ही होता है। तो मेल बॉक्स में आपको कैटलॉग आया, उसमें आपका एड्रेस लिखा होता है सेलर का कि भाई अगर आपको प्रोडक्ट अच्छा लगता है तो ये एड्रेस पे आप ऑर्डर विद अमाउंट यहाँ पे दे सकते हो, ठीक है। मेल ऑर्डर रिटेलिंग के कुछ फीचर्स की अगर बात करें तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पे, अ, एड्रेसेस ऑफ पोटेंशियल कस्टमर्स हमेशा मेल ऑर्डर में यहाँ पे होते हैं, जिनके पास ही एडवर्टीजमेंट के तौर पे कैटलॉग्स वगैरह भेजे जाते हैं। जो सेलर होता है वो सर्कुलर्स, कैटलॉग्स, ब्रोशर्स इसके तौर पे लोगों को अपने प्रोडक्ट्स देता है या पहुंचाता है उन तक कि भाई हम ये प्रोडक्ट्स में डील करते हैं, ये हमारी प्राइसिंग लिस्ट है, अगर इंटरेस्टेड हो तो ऑर्डर वाया पोस्ट दे सकते हो। कस्टमर जो है यहाँ पे गुड्स फ्रॉम कैटलॉग को चूज करते हैं। जैसे मेरे पास मान के चलो ये प्राइसिंग लिस्ट आई, ठीक है, ये मेरे पास कैटलॉग आया जहाँ पे प्रोडक्ट और उसका प्राइस, प्रोडक्ट और उसका प्राइस यहाँ पे ऐसे मेंशन्ड है। मुझे उसमें से मान के चलो ये प्रोडक्ट अच्छा लग गया, उसकी मुझे यहाँ पे 5 क्वांटिटी चाहिए, तो मैं वाया पोस्ट उनको अपना ऑर्डर बता सकती हूँ, ठीक है। जनरली सिर्फ स्टैंडर्डाइज चीज़ें यहाँ पे मिलती है। यहाँ पे आपको again cheap quality, non branded products इन ये नहीं मिलता, क्योंकि लोगों को ट्रस्ट ही नहीं होगा, क्योंकि आप चीज़ तो यहाँ पे ना देख पा रहे हो ना परख पा रहे हो, ठीक है। तो जनरली जो स्टैंडर्डाइज, uh, small ब्रांड की चीज़ें होती है वो यहाँ पे आपको मिलता है। पेमेंट जो है वो थ्रू वीपीपी या तो रजिस्टर्ड पोस्ट हो सकता है। देखो एक तरीका होता है पेमेंट का कि भाई आपने अ, यहाँ पे, अ, पोस्ट के साथ पेमेंट भेज दिया। दूसरा यहाँ पे होता है कि भाई रजिस्टर्ड पोस्ट के द्वारा या वीपीपी द्वारा आता है, जहाँ पे गुड्स दिया, एक हाथ दिया, एक हाथ पेमेंट लिया, ठीक है। तो गुड्स डिलीवरी किया और पेमेंट यहाँ पे रिसीव हो गया, ठीक है। नेक्स्ट और a very different form of retailing है जिनको हम कहते हैं ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन्स, जो काफ़ी बार आपको यहाँ पे एयरपोर्ट्स पे देखने मिलती है। जैसे अगर आप दिल्ली एयरपोर्ट चले जाओगे ना तो वहाँ पे ऐसे जो एयरपोर्ट के अंदर जाने के लिए जो लाइन्स है, ठीक है, उसके ऊपर ऐसे साइड में ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन्स आती है। तो मशीन्स होती है जिसमें डिफरेंट छोटे-छोटे प्रोडक्ट्स होते हैं, बाहर उसकी प्राइसिंग लिखी होती है, कोई व्यक्ति कोई सेलर नहीं होता है। उस मशीन में आपने कॉइन डाला, जितना भी अमाउंट वहाँ पे लिखा है, प्रोडक्ट के लिए बटन प्रेस किया, एक स्पेसिफिक क्वांटिटी में मशीन से प्रोडक्ट बाहर आ गया, ठीक है। तो ऐसी मशीन होती है जहाँ पे कॉइन्स या तो टोकन्स डाल के आप खुद से मशीन से प्रोडक्ट ले सकते हो। याद रखना कॉइन्स या टोकन मशीन में डालना बहुत ज़रूरी है, उसके बाद ही आप प्रोडक्ट रिसीव कर सकोगे। कन्वीनियंट लोकेशन जैसे airports, petrol pumps, railway stations पे आपको ये दिखेगा। काफ़ी रेलवे स्टेशंस पे ऐसे ही ऑटोमेटिक वाटर वेंडिंग मशीन्स भी है।
मशीन है, ठीक है। अगर आपको 500 एम एल पानी चाहिए तो मान के चलो दो रुपया, दो रुपये का सिक्का डाला, सिक्का एक्सेप्ट करते ग्रीन लाइट आएगी, बटन दबाया, पानी चालू होता है। उधर नीचे बॉटल रखने की जगह होती है, पहले लिखा होता है कि भाई बटन दबाने से पहले बॉटल रख देना भाई, तो बॉटल रखा, ठीक है, पानी आपने बटन दबाया, पानी चालू हो गया, 500 एम एल खत्म होते ही वो स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी एक तरीके की बेटा ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन्स होती है। वैसे ही काफ़ी प्लेसेस पे कॉफ़ी, टी, कोल्ड ड्रिंक ऐसी भी ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन्स पाई जाती है, ठीक है। Last but not the least topic यहाँ पे है आपका जीएसटी के ऊपर, that is goods and service taxes. अब यहाँ पे बेटा मैं जीएसटी की अगर बात करूँ तो जीएसटी एक न्यू टैक्स रिफॉर्म है जो यहाँ पे इंडिया में जुलाई 2017 में इंट्रोड्यूस किया गया था। Basically one nation one tax concept को अपनाने के लिए कि भाई यहाँ पे सारे जो टैक्सेस है, राइट, राइट, उसको हम मर्ज करके अलग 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 हम टैक्सेस पे करते हैं, उसके बदले ये सारा कंफ्यूजन हटाए, टैक्सेस को हम यहाँ पे मर्ज करें और एक सिंगल टैक्सेशन सिस्टम हम यहाँ पे अपनाएं, राइट। तो यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि पहले के टैक्सेशन सिस्टम में different types of indirect taxes जैसे service tax, VAT, excise duty, custom duty, ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ टैक्सेस लगते थे। तो जीएसटी ने क्या किया, ये सारे टैक्सेस को मर्ज करके एक सिंगल टैक्स में यहाँ पे कन्वर्ट कर दिया। जीएसटी की कुछ फीचर्स की बात करूँ या जीएसटी के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करूँ तो सबसे पहले ये one nation one tax concept पे बनाया गया था। कितने different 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 types of tax और अलग अलग परसेंटेजेस पे करने से अच्छा इन टैक्सेस को कंबाइन करके एक सिंगल टैक्स रिफॉर्म यहाँ पे लेकर आते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे क्या है, तो बिगेस्ट टैक्स रिफॉर्म इंडिया में ये one of the biggest change in the taxation system माना जाता है, ठीक है। उसके अलावा मिक्सचर ऑफ इनडायरेक्ट टैक्सेस है, मैंने जो कहा कि अलग अलग टैक्सेस जैसे सर्विस टैक्सेस, वैट, इनको कंबाइन करके टैक्स बनाया गया है। तो टैक्सेस बेटा दो टाइप के होते हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। तो यहाँ पे जो टैक्सेस कंबाइन हुए हैं, इनडायरेक्ट टैक्सेस को कंबाइन किया गया है। यहाँ पे डुअल जीएसटी होता है, जैसे एक सीजीएसटी होता है, एक एसजीएसटी होता है, ठीक है। सीजीएसटी क्या है, तो ये जो परसेंटेज ऑफ जीएसटी है आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट को जाता है। एसजीएसटी क्या है, तो ये जो परसेंटेज ऑफ जीएसटी है आपके टैक्स टैक्स जो है वो स्टेट गवर्नमेंट को जाता है। तो जो भी टोटल टैक्स आप देते हो उसका एक हिस्सा सेंट्रल गवर्नमेंट को मिलता है, एक हिस्सा स्टेट गवर्नमेंट को मिलता है। कुछ प्रोडक्ट्स पे जो टैक्सेस लगते हैं वो सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट को भी मिलते हैं। ऐसे डिफरेंट बाइफर्गेशन इसमें है। उसके अलावा जीएसटी लाने का वन ऑफ द रीजन है कैस्केडिंग इफेक्ट हटाना। कैस्केडिंग इफेक्ट बेसिकली क्या होता है, तो टैक्स पे टैक्स चार्ज होना। तो काफी बार जैसे सप्लाई चेन में अलग अलग लोग होता है, तो हमने टैक्स दिया, फिर टैक्स के ऊपर टैक्स हो गया, फिर टैक्स के ऊपर टैक्स, तो यहाँ पे मल्टीपल टाइम्स टैक्स चार्ज होता है। तो ये कैस्केडिंग इफेक्ट से क्या होता है, टैक्सेस बार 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 चार्ज होने के कारण जो फाइनल प्रोडक्ट कस्टमर को मिलता है उसका प्राइस बढ़ जाता है, जिसके कारण इन्फ्लेशन इफेक्ट देखा जा रहा था मार्केट में। तो ये भी जीएसटी ने हटा दिया, सिंगल टैक्स सिस्टम हो गया, तो टैक्स के ऊपर टैक्स के ऊपर टैक्स की बारी नहीं आएगी, ठीक है। उसके अलावा जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है याद रखना, GST is always charged on supply of the product.
ठीक है, मोस्ट ऑफ द प्रोडक्ट्स अभी इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी ही हो गए हैं कि भाई एमआरपी में ही जीएसटी हम जोड़ के यहाँ पे दे देते हैं, तो बिल में बाइफर्केशन देना यहाँ पे कंपलसरी हो जाता है। ठीक है, आगे जीएसटी को अगर थोड़ा सा और हम इन डिटेल पढ़ेंगे तो लाइक I said जीएसटी की अगर बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे जीएसटी जो है वो पूरे कंट्री के लिए लागू होती है। ठीक है, ऐसा नहीं कि स्टेट के लिए जीएसटी है, स्टेट टैक्स है, no, it is for the entire country. साथ ही साथ ये जो जीएसटी की अगर बात करें, जैसे मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि सप्लाई ऑफ गुड्स की अगर बात करें, ठीक है, उसके ऊपर ये यहाँ पे एप्लीकेबल है, राइट। उसके अलावा ये जीएसटी की अगर बात करें तो ये जो है principle of destination based consumption tax है, उसके against present principle of original based taxation है। ठीक है, सो बेसिकली यहाँ पे, अ, क्या होता है, अ, it is based on principle of destination based consumption. ठीक है, बेसिकली कंजम्पशन के टाइम, जैसे मैंने कहा ये सप्लाई बेस्ड टैक्स है, तो पहले प्रोडक्ट बना टैक्स लगा, फिर सप्लाई हुआ तो उसके ऊपर टैक्स लगा, फिर नेक्स्ट चेन पे गया उसके ऊपर टैक्स लगा। ये कंसेप्ट अभी नहीं होता है, ये फाइनल कंजम्पशन के टाइम ये टैक्स को यहाँ पे चार्ज किया जाता है। That is how you remove the cascading effect. ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे क्या है कि इंपोर्टेड जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनके ऊपर यहाँ पे आईजीएसटी चार्ज किया जाता है in addition to custom duties. तो अगर यहाँ पे हम इंटरनेशनल Business या International Trade की बात करें, जहाँ पे इंपोर्ट्स एंड एक्सपोर्ट्स की बात की जाती है, तो डोमेस्टिक ट्रेड में तो एसजीएसटी सीजीएसटी चार्ज होता है, बट इंपोर्टेड प्रोडक्ट्स पे यहाँ पे आईजीएसटी चार्ज होता है, प्लस जो आपकी डिफरेंट कस्टम ड्यूटीज है वो चार्ज होती है। ठीक है, जैसे मैंने कहा कि जीएसटी में दो बाइफर्केशन है, एक सीजीएसटी जो सेंट्रल गवर्नमेंट को जाता है, एक एसजीएसटी जो स्टेट गवर्नमेंट को जाता है। इंपोर्टेड प्रोडक्ट्स पे यहाँ पे आईजीएसटी लगाया जाता है। तो सीजीएसटी कितना, एसजीएसटी कितना, मतलब मान के चलो टोटल आप 18% टैक्स भर रहे हो, तो 18% में से सेंट्रल गवर्नमेंट को कितना मिलेगा, स्टेट गवर्नमेंट को कितना मिलेगा। जरूरी नहीं है कि दोनों को आधा आधा मिले। जो जीएसटी काउंसिल सेटअप किया गया है उनमें दोनों की सहमति से हर एक परसेंटेज में सेंट्रल गवर्नमेंट को कितना, स्टेट गवर्नमेंट को कितना, ये सहमति से डिसाइड किया जाता है। ये अजम्पशन हटा दो कि दोनों को यहाँ पे इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन मिलेगा, राइट। जीएसटी की अगर बात करें तो डिफरेंट कैटेगरीज इसमें सेटअप की गई है। जैसे यहाँ पे जीएसटी में टोटल 4 कैटेगरीज है। ठीक है, ये कैटेगरीज कैसे काम करती है, जैसे मान के चलो कुछ प्रोडक्ट है जो कैटेगरी 1 में आते हैं, कुछ 2 में आते हैं, कुछ 3 में आते हैं और कुछ 4 में आते हैं। ये पहले से बताया गया है। कैटेगरी 1 में जो भी प्रोडक्ट्स आते हैं, जो भी लिस्ट ऑफ प्रोडक्ट्स यहाँ पे कैटेगरी 1 में आते हैं, उनके ऊपर मिनिमम मतलब 5% जीएसटी चार्ज होता है। उसके अलावा कैटेगरी 2 में जो भी प्रोडक्ट्स आते हैं उसके ऊपर हम यहाँ पे 12% जीएसटी लगाते हैं, कैटेगरी 3 में 18 और हाईएस्ट परसेंटेज ऑफ जीएसटी कितना है, 28% है। कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे भी हैं जिनमें टैक्स एग्जेम्पशन है, मतलब उनके ऊपर टैक्सेस या जीएसटी चार्ज ही नहीं होता है, टैक्स गवर्नमेंट चार्ज ही नहीं करती है क्योंकि वो नेसेसिटी आइटम्स में यहाँ पे माना जाता है। जैसे हम यहाँ पे एक्सपोर्ट्स की बात करें, जो एसईजेड होता है, that is special इकोनॉमिक जोन्स। तो इनको हम बेसिकली यहाँ पे एक्सपोर्ट प्रमोशन के लिए गवर्नमेंट बनाता है, तो एक्सपोर्ट्स के ऊपर गवर्नमेंट कोई भी टैक्स चार्ज नहीं करता, तो ये आपके जीरो कैटेगरी में आता है। ठीक है, मैं उम्मीद रखती हूँ कि ये जो कंसेप्ट आपके लिए क्लियर हो गए होंगे। जीएसटी के ऊपर जनरली एक छोटा सा सवाल आता ही है, और साथ ही साथ स्पेशली उसका जो टैक्स स्लैब है उसके ऊपर, और साथ ही साथ यहाँ पे अगर टाइप्स ऑफ रिटेलर्स की बात करूँ, that is a very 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 important question. ठीक है, मैं उम्मीद करती हूँ कि भाई ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आया ही होगा। अगर फिर भी नहीं आया तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप बिल्कुल अपना डाउट डाल सकते हो। कमेंट्स को भाई मैं बहुत ध्यान से पढ़ती हूँ, कितनी भी बिजी हो जाओ टाइम निकाल के पढ़ती ज़रूर हूँ। हाँ, हर कमेंट का रिप्लाई नहीं कर पाती, बट मुझे लग रहा है कि भाई कोई डिफ़िकल्ट डाउट है या कोई दिक्कत है तो भाई रिप्लाई ज़रूर करेंगे। ठीक है, लेकिन आज का जो सेशन है हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। लास्ट चैप्टर और एक लास्ट सेशन इंटरनेशनल Business के साथ बहुत ही जल्द मिलेंगे, बट तब तक के लिए bye bye and have a nice day.